जो कुछ मैं पढ़ा रहा हूं D and F block में उससे बाहर कुछ नहीं आएगा, यानी कि जो मेन बैचेस में मैं कंटेंट देता हूं वही कंटेंट आपको मैं दूंगा, बस फर्क इतना है वहां लिखता हूं यहां लिखा हुआ होगा। इसको विनीता की जगह विमल कर दो, विमल वो वाला कि सुनो विमल कमाल थी, मन नहीं क्यों कोई और फिर जिंदगी में चाहे तानसेन। देखो ऑरेंज कलर के चेंजेस देखना, CO2 के साथ जब आप इसकी रिएक्शन कर सकते हो, ये अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में, ये भी अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में। जब दोनों अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में हो तो क्या करेंगे, एक दूसरे का मुंह ही देखेंगे, मुंह देख लिया, नो रिएक्शन। तो D and F block elements में जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इनका होता है N minus one D one to ten N S two, है ना, विजिबल है सबको, एन माइनस वन है ना, D one to ten N S two, N S one या टू, ये इनका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है। एक टर्म आती है ट्रांजिशन एलिमेंट। पहले तो ट्रांजिशन शब्द का मतलब ऐसा होता था कि एस ब्लॉक और पी ब्लॉक के बीच में आते हैं तो ट्रांजिशन हो गए, मतलब एस ब्लॉक के एलिमेंट एक तरफ, पी ब्लॉक के एलिमेंट एक तरफ, बीच में होते थे डी ब्लॉक, तो ट्रांजिशन का मतलब होता है बीच वाला, है ना, तो इन दोनों के बीच का ट्रांजिशन। लेकिन वो पुरानी डेफिनेशन थी, पागल बनाने वाली डेफिनेशन थी। आईयूपीएसी ने अब ट्रांजिशन एलिमेंट की डेफिनेशन को एक प्रॉपर डेफिनेशन दिया कि जो ट्रांजिशन मेटल्स या ट्रांजिशन elements होते हैं उनकी एक खास बात होती है कि they are, they have partially filled N minus one D, है ना, उनकी जो एन माइनस वन डी होती है वो पार्शियली फिल्ड होता है। अब पार्शियली फिल्ड का मतलब होता है डी वन से डी नाइन तक, है ना, और डी जीरो और डी टेन जो होता है ना बेटा, वो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं होता है। क्यों? क्योंकि जीरो को भी हम पार्शियली फिल्ड नहीं मानेंगे और डी टेन को भी पार्शियली फिल्ड नहीं मानेंगे। लेकिन शर्त क्या है कि वो पार्शियली फिल्ड होना चाहिए तभी उसको हम ट्रांजिशन। अच्छा, पार्शियली फिल्ड या तो वो न्यूट्रल स्टेट में लाइक मैंगनीज है, तो पहले से पता है मैंगनीज होता है three D five four S two, तो three D five four S two है तो वो डी फाइव है, एक से लेके नौ के बीच में है, तो इसका मतलब वो ट्रांजिशन एलिमेंट है, तो वो तो हो गया न्यूट्रल। या फिर अगर कोई न्यूट्रल में पूरा भरा हुआ है, न्यूट्रल में वो डी टेन है मान लिया, जैसे सिल्वर है बेटा, सिल्वर क्या है, जीरो है न्यूट्रल में, ए, सॉरी सिल्वर जीरो है, सॉरी डी टेन है न्यूट्रल में, लेकिन अगर आप सिल्वर का प्लस टू लेंगे तो सिल्वर अपने प्लस टू में डी नाइन हो जाएगा। सिल्वर अपने प्लस टू में क्या हो जाएगा, डी नाइन। तो सिर्फ न्यूट्रल को देखकर आंसर नहीं करना है, अगर वो अपनी किसी नॉन ऑक्सीडेशन स्टेट में है ना, अगर वो किसी अपनी नॉन ऑक्सीडेशन स्टेट में, ये नॉन ओएस लिखा हुआ है ऑक्सीडेशन स्टेट, अगर वो किसी भी अपनी नॉन ऑक्सीडेशन स्टेट में भी अगर वो पार्शियली फिल्ड हैं तो भी उस मेटल को हम क्या बोलेंगे, ट्रांजिशन मेटल ही बोलेंगे।
इस ट्रांजिशन मेटल की कैटेगरी से जिंक, कैडमियम और मरकरी को बाहर रखा गया बिकॉज ये ना तो न्यूट्रल स्टेट में ना ही अपनी किसी नॉन ऑक्सीडेशन स्टेट में पार्शियली फिल्ड होते हैं। ये डी टेन होते हैं, इसलिए इनको ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं कहा गया। Silver is transition element because it has D9 configuration in its plus two oxidation state. Silver को ट्रांजिशन एलिमेंट क्यों बोला? सिल्वर भी तो डी टेन कॉन्फ़िगरेशन है सर। बेटा सिल्वर अपनी न्यूट्रल स्टेट में मानता हूं डी टेन है, लेकिन सिल्वर की जो प्लस दो ऑक्सीडेशन स्टेट है उसमें वो डी नाइन हो जाता है। इसका मतलब अगर वो किसी अपनी नॉन ऑक्सीडेशन स्टेट में भी जो है पार्शियली फिल्ड हो रहा है तो उस मेटल को भी हम क्या बोलेंगे? ट्रांजिशन एलिमेंट ही बोलेंगे। तो सिल्वर को ट्रांजिशन एलिमेंट क्यों बोला गया? एनसीईआरटी का इन टेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिल्वर को ट्रांजिशन एलिमेंट क्यों कंसीडर किया गया, ये लिखा हुआ है एनसीईआरटी इन टेक्स्ट क्वेश्चन यहां पे। तो सिल्वर को इसलिए किया गया बिकॉज सिल्वर अपनी प्लस दो में डी नाइन रखता है। क्लियर है भाई? What is D nine? Raghav Gupta कह रहा है, है ना? कुछ नहीं है बेटा, तू मैसेज में एफ नाइन, एफ नाइन कर ले, ठीक है? अभी और मेरा मुंह खुलवाएगा ना, दिक्कत हो जाएगी, रहने दे। फिर कुछ प्रॉपर्टीज की हम लोग यहां बात करेंगे, है ना? कुछ प्रॉपर्टीज की हम लोग यहां पे बात करेंगे। प्रॉपर्टीज की बात करते बेटा, <clears throat> मेल्टिंग पॉइंट। देखो मेल्टिंग पॉइंट को और अच्छे से करना है तो ये लो, ये लो, है ना, ये आपके सामने यकीन की स्लाइड है। मेल्टिंग पॉइंट हम लोग जो मेल्टिंग पॉइंट कर रहे हैं वो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग कर रहे हैं, क्योंकि इसके डेटा हर किताब में अलग मिलते हैं, हमको मतलब नहीं बाकी किताबों से। तीन बातों पे मेल्टिंग पॉइंट डिपेंड करता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, एटॉमिक मास और पैकिंग एफिशिएंसी इन सॉलिड। इन तीनों को मिलाकर जो मिला जुला इफेक्ट आता है वो इस ग्राफ में दिख रहा है। आपको थ्री डी सीरीज में मैक्सिमम क्रोमियम नजर आएगा, फोर डी सीरीज में मोलिब्डेनम नजर आएगा और ये टंगस्टन नजर आएगा। यानी ये बात तय है कि ये वाला जो ग्रुप होता है ना छह नंबर करोड़ मोल वाला, ये मैक्सिमम पीक लेके बैठा है। ये देखो मैक्सिमा इन्हीं के पास है, इसी ग्रुप में सिक्स ग्रुप के पास मैक्सिमा है। क्रोमियम से मैंगनीज एक ड्रॉप आता है, इस बात का भी ध्यान रखना क्योंकि इतनी छोटी-छोटी बातें आपको पूछी जा सकती है। इस ग्राफ में अगर आप पूरे d block में मैक्सिमम मेल्टिंग पॉइंट की बात करोगे तो वो है टंगस्टन, है ना, डब्ल्यू टंगस्टन उसमें। और मेल्टिंग पॉइंट के तीन पैटर्न चलते हैं, मेल्टिंग पॉइंट के तीन पैटर्न चलते हैं। पहला pattern top to bottom decrease, वो सिर्फ थर्ड ग्रुप और ट्वेल्थ ग्रुप के लिए है। ये रहा आपका थर्ड ग्रुप और ये रहा आपका ट्वेल्थ ग्रुप, यानी कि ये वाला पैटर्न सिर्फ तीसरे और बारहवें ग्रुप के लिए लगता है। फिर आता है तीसरा, तो यहां खत्म हो गया। फिर चार से लेके दस, चार से लेके दस तक ये वाला पैटर्न चलेगा जिसमें इसका उल्टा होगा। जैसे three D, four D, five D decreasing manner में है, यहां पर three D, four D, five D increasing manner में होगा। ये लिखो और इसके बाद ये उल्टा लिख दो। चार से लेके दस तक का मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर आपका उल्टा हो जाएगा इंक्रीजिंग मैनर में। एक अकेला इकलौता है ना अतरंगी ग्रुप बचता है इलेवेंथ ग्रुप, है ना, कॉपर, गोल्ड और सिल्वर, ये उल्टा चलता, मतलब ये थ्री डी के बाद फाइव डी और फोर डी ये यूनिक है। तो मैं आपको बोलूं कि आप एक काम करिए, आप तो इस यूनिक चीज को याद रखिए, उसके बाद आप ये दो पैटर्न तो आपस में उल्टे बना सकते हो ना। तो चार से लेके दस तक टॉप टू बॉटम बढ़ता है, कैसे याद रखोगे, चार से लेके दस तक टॉप टू बॉटम बढ़ता है, तीन और बारह में टॉप टू बॉटम घटता है, और इस महानुभाव को अलग से याद कर लेना, इस महानुभाव को अलग से याद कर लेना कि फोर डी फाइव डी को आगे पीछे करना पड़ेगा। ठीक है भाई, ये आपका मेल्टिंग पॉइंट हो गया, complete melting point, complete melting point है। मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर उम्मीद करता हूं ना ही पूछे, वैसे यही मैंने लिखा था है ना कि except zinc, cadmium and mercury all are very hard and low volatility. And ये तीन पैटर्न है इस, uh, जो इस स्लाइड पे ये चीज जो लिखी हुई है यहाँ पर मेल्टिंग पॉइंट की, वो बात यहाँ पर भी लिखी हुई है, दोनों सेम स्लाइड है। इनफैक्ट ये ज्यादा डिटेल में है थोड़ी, इसमें ग्राफ भी दिख रहा है आपको। फिर आता है enthalpy of atomization. Enthalpy of atomization का मतलब होता है मेटल मेटल का बॉन्ड तोड़ना। ये मेटल्स हैं, इनमें मेटल मेटल के बॉन्ड हैं। वो मेटल मेटल के बॉन्ड कब स्ट्रांग होंगे? जब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पार्टिसिपेट ज्यादा करेंगे, है ना, तो बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बनेंगे। अब बात को समझो कि enthalpy of atomization is directly proportional to number of unpaired electron. ऐसा क्यों लिखा कि नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जब इंक्रीज होते हैं तो मोर इंटर एटॉमिक इंटरेक्शंस होंगे। जब इंटर एटॉमिक यानी मेटल मेटल के बीच में जो इंटरेक्शंस होंगे वो ज्यादा होंगे, अगर number of atomic unpaired electron ज्यादा है तो बॉन्डिंग स्ट्रांग होगी। तो more strong metal metal bond, more atomization enthalpy. तो एटोमाइजेशन एंथैल्पी इस बात पे डिपेंड करती है। बेसिकली आप जाकर एनसीईआरटी देखोगे ना तो बिल्कुल इससे मिलता जुलता एक और ग्राफ बना रखा है एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन के लिए। तो एग्जैक्ट सेम तो नहीं है because यहां पर एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन के अलावा बाकी चीजें भी हैं, लेकिन आप जाकर देखोगे तो मेल्टिंग पॉइंट के ग्राफ के बाद एक और ग्राफ दिया हुआ है एनसीईआरटी में, और उस ग्राफ की शक्ल सूरत इस वाले ग्राफ से लगभग नाइंटी नाइन परसेंट मिलती है, मतलब 97% मान लो मिलती है, लगभग ऐसा ही दिखता है वो एटोमाइजेशन एंथैल्पी का ग्राफ लगभग, ठीक है। तो वो उसका कारण है कि इंटर एटॉमिक इलेक्ट्रॉन्स पे अनपेड इलेक्ट्रॉन पर मेल्टिंग पॉइंट भी डिपेंड करता है और अनपेड इलेक्ट्रॉन पर एटोमाइजेशन की एंथैल्पी भी डिपेंड करती है। एक इंपॉर्टेंट बात, सवाल यहां से ऐसे सवाल ही पूछे जाते हैं, मैंने अक्सर जेईई मेंस में देखा है कि इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। थ्री डी सीरीज में जिंक का सबसे लोएस्ट, जिंक जो है वो सबसे लोएस्ट एटोमाइजेशन एंथैल्पी रखता है, पूछा ही ये जाता है, ऐसी चीजें पूछी जाती है कि थ्री डी सीरीज में सबसे लोवेस्ट एटोमाइजेशन एंथैल्पी किसकी है, है ना। ज्यादातर सवाल वो थ्री डी सीरीज पे ही पूछेगा बेटा, क्योंकि four D series five D series को डिटेल में है दे ही नहीं, दिया हुआ नहीं है। Due to fully filled subshells three D ten four S two, और हमको पता है कि एंथैल्पी ऑफ एटोमाइजेशन का डायरेक्ट वास्ता अनपेड इलेक्ट्रॉन से है। अगर जिंक के पास अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो फिर इसकी enthalpy of atomization three D series के अंदर सबसे कम हो जाएगी। ठीक है बेटा, क्लियर है? चलिए D ब्लॉक चल रहा है आपका। आयोनाइजेशन एनर्जी, ठीक है, आयोनाइजेशन एनर्जी में हम उम्मीद करते हैं कि पहली आयोनाइजेशन एनर्जी पूछेगा वो, है ना। हालांकि मैं आपको बता देता हूं कि जनरली सेकंड आयोनाइजेशन एनर्जी भी इधर से इधर इंक्रीज होती है, है ना, लेफ्ट टू राइट इंक्रीज होती है। अब ये जो है मैंने लिखा हुआ है, ट्रिक के अकॉर्डिंग लिखा है कि सुनो विनीता कमाल थी, सुनो विनीता कमाल थी, मन नहीं क्यों, है ना, मन नहीं क्यों कोई और फिर जिंदगी में चाहे। कि सुनो सुनो विनीता कमाल थी, मन नहीं क्यों कोई और, कोबाल्ट कोई और, है ना, कोई और फिर जिंदगी में चाहे। ठीक है भाई, इसको ऐसे याद रख लो। सर ये चैप्टर क्या एनसीईआरटी से रीड करने की जरूरत है? देखो बेटा इस टाइम तो मैं आपको, है ना, खुले खाते यही बोलूंगा कि बेटा जो मैं पढ़ा रहा हूं ना वो पढ़ के चले जाना, और मतलब 99% चांस है कि इसमें से सवाल आएगा, और अगर इसमें से नहीं आता है तो छोड़ देना उस सवाल को, D and F block वाले को, क्योंकि 0 और 1 की प्रोबेबिलिटी है, या तो आएगा या नहीं आएगा। अब हम इस पे ज्यादा काम कर रहे हैं क्योंकि ये हम अब अब हमारा चांस खो चुका है, क्योंकि हमारे पास अब सेक्शन बी आता है तो questions number, number of questions ज्यादा देने होते हैं उस अगले को, तो फिर चांस है कि यहां से सवाल मतलब 0 और 1 की प्रोबेबिलिटी है तो एक आ ही जाएगा। हाँ, मन नहीं, मन नहीं क्यों कोई और फिर जची, अब यार वो तुम बना लेना, कोई दिक्कत नहीं है ना। चलो जो क्रोमियम मैंगनीज है उसमें आयोनाइजेशन एनर्जी पहली जो है वो क्रोमियम की ज्यादा, मैंगनीज की ज्यादा होती है, दूसरी क्रोमियम की ज्यादा होती है। इलेक्ट्रॉन एक एक कम करके देख लेना, वो हाफ फिल्ड हो जाता है ड्यू टू हाफ फिल्ड, क्योंकि ये देखो ये क्या होता है थ्री डी फाइव, ये क्या होता है थ्री डी फाइव है ना, three D five four S one, तो ये कट जाएगा है ना, सेकंड आयोनाइज। और ये क्या होता, ये क्या होता है, अरे भाई three D five four S two, तो ये कट के क्या हो जाएगा फोर एस वन, तो फिर उसमें से निकलने में परेशानी आएगी। सेम चीज़ है, कॉपर जिंक में पहली आयोनाइजेशन एनर्जी जिंक की ज़्यादा होगी, लेकिन दूसरे में कॉपर ज़्यादा आ जाएगा। उसका कारण है ये three D ten four S one होता है, ये कटेगा तो वो पीछे फुल फील्ड बचेगा, तो वहां से इलेक्ट्रॉन निकालने में पसीना आएगा, तो इसलिए ज़्यादा लगेगा। फिर ये होता है three D ten four S two, तो अगर आई ई टू है तो एक कम करोगे तो ये फोर एस वन हो जाएगा, तो ये तो आसानी से दे देगा। इसको विनीता की जगह विमल कर दो, विमल वो वाला कि सुनो विमल कमाल थी, मन नहीं क्यों कोई और फिर जिंदगी में चाहे तानसेन रजनीगंधा, ठीक है, अब ठीक है, ओके। ऑक्सीडेशन स्टेट, सब कुछ काम काम की बातें हैं, ये एग्जिस्ट नहीं करते हैं। कॉपर ओनली, कॉपर प्लस टू में एग्जिस्ट करता है but only in aqueous medium due to greater hydration. Zinc और scandium variable oxidation state show नहीं करते। जिंक केवल प्लस तीन में मिलेगा और सॉरी स्कैंडियम केवल प्लस तीन में मिलेगा और जिंक केवल प्लस दो में मिलेगा, वो एग्जिस्ट नहीं करते। उधर वाले जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो एग्जिस्ट नहीं करते। Low oxidation state of metals found in some complex having pi acid ligands. हमने इस तरह के कॉम्प्लेक्स पढ़े हैं जिसको हमने सिनर्जिक बॉन्डिंग में करा है, है ना, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में याद होगा। और वहां पर मैं ये स्टेटमेंट लिखवाता हूं कि lower oxidation state of metal can be stabilise by the synergic bonding. ठीक है भाई, नेक्स्ट, हायर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी d block में बढ़ती है, जो कि इनर्ट पेयर इफेक्ट का उल्टा होता है। पी ब्लॉक में लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ती है, यहां हायर की बढ़ती है। तो जैसे एनसीईआरटी में जो इस बात को समझाया है वो क्रोमियम वाले ग्रुप से समझाया है कि क्रोमियम का प्लस छह, मॉलिब्डेनम का प्लस छह एंड टंगस्टन का प्लस छह, उनकी स्टेबिलिटी क्या होती है, बढ़ती है। तो मुझे बताओ ये दोनों बहुत ज्यादा स्टेबल होते हैं, तो इसीलिए सी ओ ओ थ्री जो होता है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, यानी क्रोमियम प्लस छह में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाएगा। लेकिन ये जो हैं ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं होते, क्योंकि इनका प्लस छह अगर स्टेबल है तो रिड्यूस नहीं होगा। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होने के लिए खुद का रिडक्शन करवाना जरूरी होता है। अगर ये कह रहे हो आप कि ये नीचे वाले स्टेबल हैं, अगर ये दोनों स्टेबल हैं तो ये अपना रिडक्शन नहीं करवा पाएंगे और ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम नहीं करेंगे। एनसीईआरटी एग्जाम्पलर का सवाल, जेईई मेंस 2023 का सवाल।
ठीक है, क्योंकि D and F block में मैंने एक चीज नोट करी है कि एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस कर लोगे, ये नोट्स कर लोगे तो जेईई मेंस में भी यहीं से सवाल आए हुए हैं सारे, और नीट में तो 100% यहीं से आएँगे, तो चिंता मत करो, है ना। सीधा सीधा एक सवाल खटाखट कर लेना भैया। अगली बात कि मैंगनीज की हायर ऑक्सीडेशन स्टेट के बारे में एनसीईआरटी ने एक स्टेटमेंट लिखा है कि मैंगनीज की हायर ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल नहीं होती, बट उसको स्टेबल किया जा सकता है in presence of oxygen and fluorine. ठीक है, अब उसमें भी पहले तो हमने जनरल स्टेटमेंट दे दिया कि ऑक्सीजन और फ्लोरीन के साथ ये ज्यादा स्टेबल होगा। अब हम क्या लिख रहे हैं कि ऑक्सीजन की तुलना में और फ्लोरीन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन को भी अगर कंपेयर करें तो फिर मैंगनीज की हायर ऑक्सीडेशन स्टेट ऑक्सीजन की तुलना में ज्यादा स्टेबल, सॉरी फ्लोरीन की तुलना में ऑक्सीजन के साथ ज्यादा स्टेबल होगी, है ना। यहां ऑक्सीजन है, ये देखो ऑक्सीजन और ज्यादा आ गया, रेस में आगे आ गया। रीजन कि ऑक्सीजन के पास एबिलिटी है to, ability of oxygen to form multiple bonds with metals. ये मेटल के साथ क्या कर सकता है, मल्टीपल बॉन्ड बना सकता है। सर मल्टीपल बॉन्ड बनाने से क्या होगा? देख भाई मल्टीपल बॉन्ड बनाने से क्या होगा मैं बताता हूं। फ्लोरीन के साथ भी स्टेबल है, लेकिन इस बात को समझना, M N F two exist करता है तीन चार, ये चार फ्लोरीन लगा सकता है, पांचवा फ्लोरीन, छठा फ्लोरीन, सातवां फ्लोरीन नहीं लगेगा। रीजन है स्टेरिक हिंड्रेंस। रीजन क्या है? Steric hindrance. लेकिन आपको पता है ऑक्सीजन डबल बॉन्ड बनाता है, एक जुड़ेगा अगले पे प्लस दो चढ़ाएगा, जुड़ेगा एक अगले पे प्लस दो चढ़ाएगा, तो मतलब उसको प्लस सात करने के लिए सात फ्लोरीन को जोड़ना पड़ेगा। लेकिन इधर ऐसा थोड़ी है कि सात ऑक्सीजन को जोड़ना पड़ेगा, एक ऑक्सीजन माइनस दो रखता है तो एक ऑक्सीजन तो अगले पे प्लस दो चढ़ाएगा। तो इसका मतलब है हायर ऑक्सीडेशन स्टेट को स्टेबल करना ऑक्सीजन के लिए ज्यादा आसान है। ये इस तरह के कुछ कंपाउंड्स आपके सामने होते हैं, है ना। ये M N two O seven है, इसको सही कर लेना, ये M N two O seven है ना, M N two O seven covalent होता है, ग्रीन कलर का ऑयली कंपाउंड होता है, ग्रीन ऑयली कंपाउंड, ठीक है भाई। और इसमें मैंगनीज टेट्राहेड्रली सराउंडेड होता है। जो मुझसे पढ़े हुए हैं वो जानते हैं कि two seven X two O seven, X two O seven में एक्स ओ एक्स लिंकेज होता है, यानी M N O M N bridge present होगा इसमें, है ना। ये आपको पता होना चाहिए। ओके भाई, कुछ कुछ छांटी हुई बातें जहां से डायरेक्ट सवाल आएगा। सी ओ ओ थ्री में क्रोमियम वाई, समझा नहीं मैं, ये।
अच्छा ओके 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 ओके, गलत लिखा हुआ है, सही, good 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 good. हाँ भाई ये सी आर ओ थ्री है, तो सही कर लेता हूँ मैं नोटा। हाँ ये सी आर ओ थ्री है भाई, सही है सही है, बहुत बढ़िया मिस्टेक पकड़ ली भाई, नींद में बना रहा था मैं ये। ये सी आर ओ थ्री है बेटा, सही कर लेना बेटा इसको, है ना, सी आर ओ थ्री है, सी आर ओ थ्री है बेटा, सी ओ ओ थ्री नहीं है। हाँ हाँ हो गया भाई, हो गया, कर लिया भाई, ए भैया कर लिया, ए राजा कर लिया रे। अरे यार हर दो दो घंटे में तुम ब्रेक ब्रेक कर रहे हो यार। कैटालाइटिक प्रॉपर्टी, कुछ ऐसी चीजें जिसकी वजह से ये कैटलिस्ट का सबसे ज्यादा काम करते हैं। कैटलिस्ट आपने देखा होगा डी ब्लॉक में कैटलिस्ट सबसे ज्यादा होते हैं। खूब सारे एग्जाम्पल हमने पी ब्लॉक में पढ़े हैं। कॉन्टैक्ट प्रोसेस ये रहा है ना, उसमें वी टू ओ फाइव होता है। ये हैबर्स प्रोसेस है, इसमें आयरन का पाउडर होता है, है ना। हाइड्रोजिनेशन रिएक्शंस होती है जिसमें हम क्या करते हैं, वेजिटेबल ऑयल, है ना, वेजिटेबल ऑयल से वेजिटेबल घी बनाते हैं, वेजिटेबल ऑयल से वेजिटेबल घी बनाते हैं। इसमें भी हमने देखा कि ये ऐसे और खूब सारे, है ना, सी यू सी एल टू जो है वो डेकन्स प्रोसेस में हमने देखा, उसमें भी यूज होता है। P D C L two use होता है, वाकर प्रोसेस में यूज होता है। खूब सारी ऐसी चीजें जिसमें, और यहां पे देखो, यहां पर दो कारण है जिसकी वजह से ये कैटलिस्ट अच्छा करते हैं। एक तो ये ऐसे होते हैं जो मल्टीपल ऑक्सीडेशन स्टेट को एडॉप्ट कर सकते हैं। इस रिएक्शन को समझो, ये रिएक्शन एनसीईआरटी में दी हुई है, इस रिएक्शन को समझना। इस रिएक्शन में क्या लिखा हुआ है, इस रिएक्शन में ये लिखा हुआ है कि ये रिएक्शन कैसे होती है वो सुन लो। ये रिएक्शन होती है आयरन की वजह से, आयरन की वजह से, यानी कि पहले आई माइनस के साथ F E three plus reaction करता है और उसको आई टू में बदल देता है और खुद किस में आ जाता है, एफ ई टू प्लस में। फिर वही एस टू, वही S F E plus two, वही एफ ई प्लस टू किसके साथ रिएक्शन करता है, S two O eight two minus, है ना, परोक्सो डाइसल्फेट आयन के साथ, और उसको किस में कन्वर्ट कर देता है, S O four two minus में, और खुद वापस किस में आ जाता है, एफ ई थ्री प्लस में। तो ये जो ऊपर आपको रिएक्शन दिख रही है ना, ये रिएक्शन कैसे हुई कि पहले आयरन आया, इस रिएक्शन के पीछे राज क्या है कि आई माइनस डायरेक्ट इलेक्ट्रॉन नहीं दे सकता इसको, तो आई आई माइनस ने इलेक्ट्रॉन प्लस तीन को दिया, वो दो में गया, दो वाले ने फिर इसको दिया। मतलब ऐसे समझिए कि आई माइनस यहां खड़ा है, एफ ई प्लस तीन यहां खड़ा है और परोक्सो डाइसल्फेट आयन वहां खड़ा है। तो ये क्या करेगा, आई माइनस वहां नहीं दे पा रहा है डायरेक्ट, तो कहेगा ये तू ले ले और तू उसको दे दे, बोले ठीक है। तो ऐसा क्यों कर पाया, क्योंकि ये तीन और दो दोनों में जा सकता है, इसलिए ऐसा कर पाया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स क्या होते हैं? जैसे जो मेटेलिक लैटिस होता है ना बेटा, मेटेलिक लैटिस ऐसा होता है, मेटेलिक लैटिस, इसके बीच में, इसके बीच में यहाँ पर बोरोन, सॉरी यहाँ पर जैसे नाइट्रोजन हो गया, हाइड्रोजन हो गया, कार्बन हो गया, इस तरह के जो बीच में स्पेस होता है ना, वॉइड, यहाँ पर ट्रैप हो जाते हैं। Small atoms like carbon, nitrogen, hydrogen trapped inside crystal lattice, ये बीच में जो स्पेस होता है वहाँ हो जाते हैं। ये आपको पता ही है नॉन स्टोइकियोमेट्रिक होते हैं, है ना, यानी कि इस तरह के हैं, ये कांस्टेंट वो आपका लो होता है ना, उसको फॉलो नहीं करते हैं। ये ना तो आयनिक होते हैं ना कोवेलेंट होते हैं। इनके मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होते हैं क्योंकि बीच में जो खाली जगह है अगर वो भर जाएगी तो मजबूती बढ़ेगी, और मजबूती बढ़ेगी तो ये हार्ड भी होंगे और मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट भी ज्यादा होंगे। मेटेलिक कंडक्टिविटी प्रेजेंट रहती है, जैसा कि मेटल्स में कंडक्ट, मेटल्स में कंडक्शन होता है वैसा इनमें भी कंडक्शन होगा। केमिकली ये इनर्ट हो जाते हैं, केमिकल रिएक्शन में ये पार्टिसिपेट करना बंद कर देते हैं, है ना। ये सारी प्रॉपर्टीज हैं। एक एक पॉइंट देख वापस पढ़ लेता हूं बेटा। पहली चीज ये क्या होते हैं, बीच में अगर कोई एटम वगैरह ट्रैप हो गया तो इनका खास तौर से ध्यान रखना, ये लास्ट के चार पॉइंट पर सवाल बनेगा, लास्ट के चार पॉइंट पे सवाल बनेगा, क्योंकि प्योर मेटल की तुलना में इनका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा है, प्योर मेटल की तुलना में इनकी हार्डनेस ज्यादा है, मेटेलिक कंडक्टिविटी में कोई चेंज नहीं आता, प्योर मेटल भी कंडक्टर होता है, ये भी कंडक्टर होते हैं। केमिकली ये इनर्ट हो जाते हैं, मेटल्स थोड़े से जो है रिएक्टिव रहते हैं, उनकी तुलना में ये थोड़े से क्या हो जाते हैं, रिएक्टिव हो जाते हैं, सॉरी इनर्ट रह जाते हैं। अलॉय फॉर्मेशन, अलॉय की पहली शर्त होती है कि मेटल्स को मिक्स करना, और पहली शर्त यह है कि जिनको मिक्स कर रहे हो वो एक दूसरे से साइज के अंदर बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं रखने चाहिए, क्योंकि जिनको भी आप दो अलग मेटल्स को जोड़ रहे हो तो आप एप्पल के साथ ऑरेंज लगा सकते हो, ऑरेंज के साथ एप्पल लगा सकते हो, लेकिन एप्पल के साथ तरबूजा नहीं लगा सकते, खरबूजा नहीं लगा सकते बेटा। तो इसीलिए पहली शर्त, ये ब्लेंड ऑफ मेटल्स होते हैं, मतलब मिक्सिंग होती है मेटल्स की। Alloys are formed by different atom with metallic radius that are within about 15% of each other. ऐसे मेटल्स को मिक्स करो जिनकी रेडियस 15% से कम हो, आपस में उनका जो डिफरेंस है वो 15% से कम हो, है ना, विद इन अबाउट मतलब 15 या 15% से कम हो। इनके अब इनकी हार्डनेस ज्यादा होती है as compare to single metal, इनके मेल्टिंग पॉइंट्स ज्यादा होते हैं। कुछ important example, brass and bronze. Brass होता है कॉपर के साथ जिंक, ब्रॉन्ज होता है कॉपर के साथ टिन।
है ना। हमने स्टील पढ़ा, स्टेनलेस स्टील पढ़ा, ये सब क्या है? अलॉयज हैं। किससे बनते हैं? Iron, chromium, vanadium, tungsten, molybdenum, manganese, ये ज्यादातर यूज होते हैं स्टेनलेस स्टील और स्टील्स को बनाने में। आयरन के साथ मिक्स होते हैं ये, है ना। मेन कंपोनेंट तो आयरन होता है, उसके साथ क्रोमियम, वेनेडियम, टंगस्टन, मॉलिब्डेनम और मैंगनीज जो है वो क्या होते हैं बेटा? मिक्स होते हैं। ये एलॉय फॉर्मेशन। सवाल पूछा जाएगा D block elements alloy formation क्यों करते हैं? क्योंकि पूरे D ब्लॉक की साइज अगर देखोगे तो बहुत ज्यादा वेरी नहीं करती। सारे D ब्लॉक के elements ऑलमोस्ट सेम साइज के होते हैं बेटा। D ब्लॉक की साइज में बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं है। पूरा D ब्लॉक, पूरा D ब्लॉक सिर्फ और सिर्फ मेरे ख्याल से पांच पिकोमीटर के आसपास, पांच नैनोमीटर की रेंज में खत्म हो जाता है। मतलब एक दूसरे से ये बहुत ज्यादा आगे पीछे बढ़े, साइज में फर्क होता है बट बहुत ज्यादा फर्क नहीं होता। आपस में ओवरऑल साइज के अंदर डिफरेंस कम है। एक छोटे से ब्रैकेट के अंदर पूरा D ब्लॉक जो है वो कवर हो जाता है। पांच नैनोमीटर के आसपास जो है उसमें पूरा D ब्लॉक सिमट जाता है एक दूसरे से पांच नैनोमीटर के डिफरेंस में। फॉर्मेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, पूरा कोऑर्डिनेशन चैप्टर हम लोग पढ़ चुके हैं, आज तो नहीं पढ़े, पहले पढ़ चुके हैं, है ना। कॉम्प्लेक्स क्यों बनाते हैं? Due to high phi and small size and availability of vacant orbital. D block D block वालों की पसंद है कॉम्प्लेक्स बनाना। दो रीजन पूछे जाएंगे, हाई फाई है, स्मॉल साइज है, तीसरा है, दूसरा है availability of vacant D orbital. ये दोनों शर्तें हैं किसके लिए? कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को बनाने के लिए। Formation of coloured ions, formation of coloured ions, याद रखना हमको कलर याद नहीं रखने हैं, लेकिन हमको एक बात याद रखनी है कि D zero और D टेन को हम कलरलेस बोल देंगे। किसी का कलर याद रखने की जरूरत नहीं है, आ जाए तो किस्मत खराब, लेकिन आता नहीं है, ठीक है। मैंने बहुत सारे सवाल कलर के करवा के भी देख लिए, आप जाके चेक कर लेना, है ना। मेन बैचेस में जो मुझसे पढ़े हुए हैं, जरूरत नहीं पड़ती। D zero D ten colourless होते हैं, इससे हमारा सवाल हो जाता है। क्यों? क्योंकि वो या तो पूछेगा कौन कलर्ड है या पूछेगा कौन कलरलेस है, बात हो जाएगा। Magnetic properties, number of unpaired electron निकाल लो। एन मतलब नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ही होता है। एन, एन प्लस टू, ये आपका हो गया क्या, इसका फॉर्मूला म्यू का। और इसका जुगाड़ है कि जब भी किसी का मैग्नेटिक मोमेंट निकालना हो तो जितना अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उतना पॉइंट समथिंग। सपोज पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो उसकी वैल्यू फाइनली पांच पॉइंट समथिंग आएगी। यहां पर पांच रखोगे तो यहां हो जाएगा thirty five, thirty five root thirty five की वैल्यू फाइव पॉइंट समथिंग ही आएगी। तो यहां दो रखोगे, ठीक है, तो दो और रूट एट हो जाएगा और रूट एट की वैल्यू टू पॉइंट समथिंग ही आएगी। तो अल्टीमेटली ठीक है, रूट की फॉर्म में पूछे तो वो रहा फॉर्मूला, और डायरेक्ट पूछे तो अपना देसी जुगाड़, जितना अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन उतना पॉइंट समथिंग, बात खत्म। सर बेसिक से पढ़ाओ ना, हाँ पढ़ाता हूं मैं आठ तारीख को बेसिक से।
पक्का पढ़ा दूँगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं। फिर कुछ ई नोट सेल टाइप की चीजें हैं, देखो E note cell, E note cells के पहली चीज तो ये समझ लो कि अगर ई नोट सेल पॉजिटिव है, ठीक है, तो डेल्टा जी नेगेटिव होगा, यानी कि स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। और अगर ई नोट सेल कहीं पर नेगेटिव है तो डेल्टा जी पॉजिटिव होगा, यानी कि नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। ठीक है भाई। तो ई नोट सेल जो प्लस दो से जीरो में जाने का ई नोट सेल है, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल बोलते हैं इसको, प्लस दो से जीरो में जाने वाला, सारी पूरी थ्री डी सीरीज में है ना, सबका नेगेटिव वैल्यू होता है दो से जीरो में जाने का, यानी कि जीरो से दो में जाने का क्या हो जाएगा बेटा, पॉजिटिव। बात को समझना, ये कह रहा है कि पूरी थ्री डी सीरीज में सबका दो से जीरो में जाने का वैल्यू नेगेटिव आता है, दो से जीरो में जाने का वैल्यू नेगेटिव यानी कि डेल्टा जी पॉजिटिव, यानी दो से जीरो में कोई नहीं जाना चाहता। तो इसका उल्टा सोचो, इसका मतलब है दो जीरो से दो में जाना चाहता होगा, करेक्ट है, तो जीरो से दो में जाना चाहता है तो जीरो से दो में जाने का डेल्टा, फिर ये वाला पॉजिटिव हो जाएगा, और जब ये वाला पॉजिटिव होगा तो डेल्टा जी नेगेटिव हो जाएगा, स्पॉन्टेनियस हो जाएगा। ठीक है, लेकिन पूरे थ्री डी सीरीज को अलग कर दो और इन कॉपर वाले भाई साहब को अलग कर दो। कॉपर कहता है कि मैं तो जाऊँगा, मतलब कह रहा है कि मैं तो दो से जीरो में जाऊँगा। क्या कह रहा है, मैं तो दो से जीरो में जाऊँगा, यानी कि इसके दो से जीरो में जाने का पॉजिटिव ई नोट सेल है, डेल्टा जी नेगेटिव है, स्पॉन्टेनियस है। कॉपर दो से जीरो में जाना चाहता है, बाकी कोई दो से जीरो में नहीं जाना चाहता। इसका मतलब कॉपर के लिए भी उल्टा सोचो, मतलब ये जीरो से दो में नहीं आना चाहता। अगर ये जीरो से दो में नहीं आना चाहता तो ये इलेक्ट्रॉन लूज नहीं करेगा, और इलेक्ट्रॉन लूज नहीं करेगा तो किसी एसिड के H प्लस को इलेक्ट्रॉन कैसे देगा? यानी कि अगर ये कॉपर है और यहां तुम H प्लस लेते हो तो यहां H2 गैस कभी नहीं बनेगी। क्यों? क्योंकि ये भाई साहब इलेक्ट्रॉन नहीं देना चाहते। अरे जब वो इलेक्ट्रॉन नहीं देगा, जब वो इलेक्ट्रॉन ही नहीं देगा तो ये H प्लस इलेक्ट्रॉन के पास जाएगा कैसे? खत्म। तो इसीलिए copper can not liberate H2 gas from dilute acids, है ना। हालाँकि ये HNO3 के साथ कर लेगा, कंसंट्रेट H2SO4 के साथ भी कर लेगा। मैं फिर बोल रहा हूँ, HNO3 के साथ कर लेगा और कंसंट्रेट H2SO4 के साथ भी कर लेगा। वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। कहीं साइड में लिख देना कि मैं इन सबको, मतलब है ना, but छोड़ो, कंफ्यूज ही हो जाओगे, रहने दो, है ना। कंसंट्रेट H2SO4 और कंसंट्रेट HNO3 के साथ कॉपर जो है वो ये काम कर जाएगा, क्योंकि वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं दोनों एसिड। बाकी किसी एसिड के साथ ये H2 gas नहीं निकालेगा। फिर आता है प्लस तीन से प्लस दो के इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की वैल्यू। तो कुछ इंपॉर्टेंट वैल्यूज यहां लिखी हुई है। क्रोमियम प्लस तीन से प्लस दो में नहीं जाना चाहता, इसका मतलब है वो दो से तीन में जाना चाहता है ना। बात को समझना, अगर तीन से दो की तरफ वैल्यू नेगेटिव है तो दो से तीन की तरफ वैल्यू क्या हो जाएगी, पॉजिटिव हो जाएगी। और ये सब तीन से दो में नहीं जाना चाहते, सॉरी ये सब तीन से दो में जाना चाहते हैं, है ना। ये सब क्या करना चाहते हैं, तीन से दो में जाना चाहते हैं प्लस, तीन से दो में जाना चाहते हैं प्लस, और तीन से दो में जाना चाहता है प्लस। सबसे ज्यादा पॉजिटिव वैल्यू किसकी है, इसकी, इसकी। तो मैं आपसे अगर पूछूं, एक बात बताओ कि अगर मुझे ये सवाल करके बता दो आप, तो ये वैल्यूज आपके सामने है ना, इस तरह के सवाल आते हैं तो वो वैल्यूज दी हुई होती है। मैं आपसे पूछूं कोबाल्ट थ्री प्लस और मैंगनीज थ्री प्लस, ज्यादा अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है? कोबाल्ट थ्री प्लस और मैंगनीज थ्री प्लस में ज्यादा अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है? जल्दी देखो, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन होता है? जिसका रिडक्शन होता है। ये तीन से दो में आ रहा है तो रिडक्शन है, ये भी तीन से दो में आ रहा है तो रिडक्शन है। इसका 1.5 है और इसका 1.9 है, इसका मतलब है ये जल्दी आएगा तो ये ज्यादा अच्छा हो जाएगा। वैल्यू बेस्ड आते हैं। और आप ये मत सोचना कि आपको ये वैल्यू याद करनी है, नहीं, ये तो सबसे आसान सवाल आता है बेटा, क्योंकि इसकी तो वैल्यू दी हुई आती है। वैल्यू देखो, आंसर करो। अगर मैं आपसे पूछूं कि क्रोमियम प्लस टू और आयरन प्लस टू में ज्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, बता सकते हो? क्रोमियम प्लस टू और आयरन प्लस टू में ज्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, बता सकते हो? बताओ। देखो, ये तीन से दो में नहीं आना चाहता, इसका मतलब है ये दो से तीन में जाना चाहता है। और ये सेम उल्टा है, ये तीन से दो में आना चाहता है लेकिन ये दो से तीन में नहीं जाना चाहता। तो इसका मतलब है आंसर हो गया क्रोमियम वाला, क्योंकि क्रोमियम प्लस दो से प्लस तीन में जाना चाहता है, है ना, क्रोमियम प्लस दो से प्लस तीन में जाना चाहता है क्रोमियम। एफ ही नहीं होगा ना बेटा, एफ ही कैसे हो जाएगा?
एक सेकंड वापस सुन लो। रिड्यूसिंग एजेंट का मतलब कौन? जो अपना ऑक्सीडेशन करवा ले। अपना ऑक्सीडेशन करवाने का मतलब है दो से तीन की तरफ जाने वाले। अब जो तीन से दो की तरफ नहीं आना चाहता वो दो से तीन की तरफ चला जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। लेकिन जो तीन से दो की तरफ प्लस है वो दो से तीन की तरफ माइनस हो जाएगा ना बेटा। तो यहाँ से इसको तीन में भेजोगे तो वैल्यू नेगेटिव में आएगी ये वाली, लेकिन उसको दो से तीन में भेजोगे तो वैल्यू पॉजिटिव आएगी, तो वो ज्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट हुआ। हाँ, ये इलेक्ट्रो वाली सीरीज से हो जाएगा। अगर आपकी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री स्ट्रांग है तो मैं बता रहा हूँ मुझसे बेहतर आपको ये चीजें आती है, है ना, टेंशन मत लो। तो ये तो बहुत आसान आसान चीजें हैं। अब आते हैं oxo oxides and oxo anions. All M O metal oxide, और वो भी कौन से वाले बेटा, प्लस दो वाले, आर आयनिक इन नेचर, है ना, एक्सेप्ट स्कैंडियम, ऐसा लिखा हुआ है एनसीईआरटी में। उसका कारण है स्कैंडियम प्लस दो में एग्जिस्ट ही नहीं करता, है ना, उसका कारण है स्कैंडियम प्लस दो में एग्जिस्ट ही नहीं करता। और दुनिया उसका क्या मतलब गलत पढ़ाती है पता है, कि उसने क्या लिखा हुआ है मैं बताता हूँ, स्टेटमेंट एनसीईआरटी का सुनो, लिखा हुआ है all MO are ionic in nature except scandium. क्या लिखा हुआ है? ऑल मेटल ऑक्साइड यानी प्लस दो वाले oxide are ionic in nature except scandium. तो दुनिया क्या लिखती है कि एससीओ is covalent. अरे मैंने बड़े-बड़े लोगों को देख लिया, <laughs> मैंने बड़े-बड़े लोगों को देख लिया, क्या लिखते हैं कि सर लिखा हुआ है लाइन एनसीईआरटी की देखो, मैंने कहा दिखाओ, कह रहे लिखा हुआ है कि मेटल ऑक्साइड आयनिक होते हैं एक्सेप्ट स्कैंडियम, तो इसका मतलब है सर स्कैंडियम आयनिक नहीं है, वो तो कोवेलेंट है। अबे मैंने कहा बावड़े, वो ये कहना चाह रहा है कि स्कैंडियम तो प्लस दो में एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो इसकी बात ही नहीं करेंगे हम, स्कैंडियम प्लस दो में एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो एससीओ की क्या बात करोगे, स्कैंडियम तो only scandium variable oxidation state show नहीं करता, स्कैंडियम केवल प्लस तीन में एग्जिस्ट करता है। तो उसके कहने का मतलब है, उसके कहने का मतलब है कि स्कैंडियम को छोड़ दो, तो जो प्लस दो वाले हैं, क्योंकि स्कैंडियम प्लस दो में एग्जिस्ट नहीं करता, वो ये कह रहा है, ये नहीं कह रहा है कि प्लस दो वाले आयनिक हैं स्कैंडियम को छोड़, अबे स्कैंडियम कोवेलेंट थोड़ी है, वो ये नहीं कह रहा, वो कह रहा है स्कैंडियम की तो प्लस दो की बात ही खत्म कर दो, ठीक है। सबको पता है पढ़ते हुए आ रहे हैं ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड में पीरियोडिक टेबल में कि अगर ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ेगी तो ऑब्वियसली ईएन बढ़ता है। ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ने पर आयनिक कैरेक्टर क्या होता है बेटा, कम हो जाता है। ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ने पर आयनिक कैरेक्टर क्या होता है, बढ़ता, कम हो जाता है। हमने अभी कोवेलेंट कैरेक्टर पढ़ा फजान्स रूल में, पढ़ा फजान्स रूल में हमने पढ़ा कि S N C L four है, S N C L two है, S N C L four है, ये प्लस चार है, ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ी तो इसके अंदर कोवेलेंट कैरेक्टर बढ़ गया, सेम लिखा हुआ है। वही M N two seven covalent green oil, C R O three V two O five है ना, लो मेल्टिंग पॉइंट, उसका रीजन है कोवेलेंट कैरेक्टर है। क्यों कोवेलेंट कैरेक्टर है? Because they are present in their higher highest oxidation state. ये प्लस फाइव में, ये प्लस छः में है, ये प्लस सेवन में है। तो ये सब कोवेलेंट कैरेक्टर क्यों आ रहे हैं? क्योंकि इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा है। V two O five mainly acidic, mainly acidic साफ साफ लिखा हुआ है एनसीईआरटी में। कुछ महानुभाव इसको एम्फोटेरिक की ट्रिक में घुसेड़ के पढ़ा देते हैं, है ना, एम्फोटेरिक की ट्रिक में वी टू ओ फाइव लिख देते हैं, कह रहे वी टू ओ फाइव एम्फोटेरिक होगा। मैं मानता हूं वो एम्फोटेरिक है, लेकिन एनसीईआरटी भी उसको एम्फोटेरिक बोलती है, लेकिन साथ में एक शब्द लिख रही है कि मेनली एसिडिक होता है वो। V two O five is mainly acidic, mainly acidic but can show amphoteric nature. और वो पता कब लगा? जब वो एसिड के साथ तो देता है ये वी ओ फोर प्लस, और जब वो बेस के साथ देता है वी ओ फोर थ्री माइनस, ठीक है, वी ओ फोर थ्री माइनस, है ना। तो ये चीज आपको समझ में आनी चाहिए ना भाई, ठीक है भाई। नेक्स्ट पोटेशियम डाइक्रोमेट के two C R two O seven. बहुत यहां से थोड़ी चीजें ठीक ठीक शुरू हो रही है, वो तो सब प्रॉपर्टी वाली बातें थी, यहां से चीजें ठीक ठीक शुरू हो रही है, पढ़ना शुरू करते हैं हम अब, है ना। लिखना दिखना कुछ नहीं है, ये सब कुछ लिखा हुआ है, वही पढ़ा रहा हूं मैं। पोटेशियम डाइक्रोमेट, डाइक्रोमेट ये रहा, ये क्रोमेट होता है, ये डाइक्रोमेट होता है, ये ऑरेंज कलर का होता है बेटा, ऑरेंज कलर का, ये येलो कलर का होता है। ये पीएच डिपेंडेंट चेंज होता है, पीएच डिपेंडेंट। इधर भी क्रोमियम प्लस छह और इधर भी क्रोमियम प्लस छह। होता क्या है, जब क्रोमेट है वो बेसिक मीडियम में स्टेबल होता है, जब आप मीडियम की पीएच कम करोगे, सात से कम कर दोगे तो एसिडिक मीडियम क्रिएट होगा और वही क्रोमेट डाइक्रोमेट में कन्वर्ट हो जाएगा। जब डाइक्रोमेट की पीएच बढ़ाओगे तो सात से ज्यादा पीएच करोगे तो वही फिर से क्रोमेट में बदल जाएगा, बस इतना चेंज है। ये, ये रिडॉक्स चेंज नहीं है, ये पीएच चेंज है, ध्यान रखना भाई, ठीक है भाई। चलिए आगे, ये क्रोमेट रहा, ये डाइक्रोमेट रहा, क्रोमेट की स्ट्रक्चर ये रही, दो माइनस दो सिंगल दो डबल। यहां पे एक्स टू ओ सेवन तो C R O C R bond हो गया और बाकी स्ट्रक्चर ये रही।
क्योंकि ये टेट्राहेड्रल है तो सारे के सारे जो पाई बॉन्ड आपको दिख रहे हैं वो डी पाई पी पाई होंगे, आज बता दिया अभी केमिकल बॉन्डिंग में। यहाँ भी टेट्राहेड्रल है, एक के अराउंड, एक के अराउंड, तो इसमें भी डी पाई पी पाई। यहाँ पे डी पाई पी पाई कितने हैं? चार, एक दो तीन चार, ये चार हैं। उधर कितने हैं? दो, ये दो लिख दी। ये एवरेज बॉन्ड ऑर्डर और फॉर्मल चार्ज अभी सिखा दिया, माइनस टू बाई फोर ये रहा। बॉन्ड कितने हैं? एक दो तीन चार पाँच छः, सिक्स बाई फोर, ये आज ही पढ़ाया है, है ना, केमिकल बॉन्डिंग में वैसे देख सकते हो। अब रेजोनेंस चलेगा तो सी आर ओ बॉन्ड जो है अगर सिक्स बाई फोर लिख दिया आपने तो फिर सी आर और ओ की बॉन्ड लेंथ एक ही जैसी हो जाएगी सारी, क्योंकि रेजोनेंस चलेगा। तो only one type of C R O bond lengths are present. कारण क्या है? रेजोनेंस है, घूम रहा है। तो जब आपने लिख दिया कि एक बॉन्ड ऐसा है ही नहीं, वो सारे के सारे बॉन्ड सिक्स बाई फोर के बराबर हो चुके हैं, तो सबकी सबकी लेंथ भी क्या हो जाएगी बेटा? बराबर हो जाएगी। अब यहां पे लफड़ा है, यहां पे एक जैसी C R O bond length नहीं है, वो बता दूं क्यों। इस पे, इस पे और इस पे तो रेजोनेंस चलेगा, लेकिन ये वाला जो सी आर ओ पेयर आप देख रहे हो ना बेटा, इधर रेजोनेंस नहीं जाएगा, एक इधर, इधर रेजोनेंस ब्रेक हो जाता है, तो ये वाला पेयर अलग छूट जाता है रेजोनेंस से। तो ये तीन तो, ये जो तीन दिख रहे हैं बाहर के, ये तीन तो रेजोनेंस की वजह से है ना, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाएंगे तीनों में, तो इनकी बॉन्ड लेंथ तो क्या हो जाएगी? कम। तो यानी कि इस तीनों की बॉन्ड लेंथ को अगर मैं बी लिखता हूं, इसको, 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 है ना, इसको मैं क्या लिखता हूं? बी, इन बाहर वाली को मैं क्या लिखता हूं? बी। तो फिर बी जो है वो कम हो जाएगी रेजोनेंस की वजह से, और वो सिंगल बॉन्ड जहां रेजोनेंस नहीं गया वो बड़ा रह जाएगा, है ना, क्योंकि यहां तो पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाएंगे सब में और यहां सिंगल बॉन्ड ही रहेगा, तो इसकी लेंथ रह जाएगी ज्यादा। इसका मतलब ये तय बात है कि इसके अंदर एक जैसी बॉन्ड लेंथ नहीं है सी आर ओ की, डिफरेंट है। ये बाहर वाली अलग है, छोटी है, अलग है, और ये अंदर वाली सी आर ओ है वो बड़ी है बेटा, ठीक है। यस गुड, चलिए कुछ पॉइंट्स देख लेते हैं, फिर उसकी प्रिपरेशन देखेंगे, देन के एम एन ओ फोर, है ना, N A two C R two O seven और K two C R two O seven की सॉल्युबिलिटी में N A two C R two की सॉल्युबिलिटी ज्यादा होगी, बिकॉज इसको हाइड्रेशन एनर्जी से देखा जाता है और hydration energy top to bottom कम होती है तो सॉल्युबिलिटी भी कम होती है। N A two C R two O seven hygroscopic होता है, है ना, तो इसको हम प्राइमरी स्टैंडर्ड के तौर पे यूज नहीं कर सकते। वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस, टाइट्रेशन, टाइट्रेशन नाम सुना है? टाइट्रेशन में पहले इसको काम में लिया जाता है, क्यों इसको यूज किया जाता है, उसको नहीं किया जाता। वो सेकेंडरी स्टैंडर्ड होता है, प्राइमरी नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि अगर आप इसको यूज करोगे तो ये हाइग्रोस्कोपिक होने की वजह से मॉइस्चर एब्जॉर्ब करेगा, और अगर मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करेगा तो कंसंट्रेशन में चेंज ले आएगा, और अगर कंसंट्रेशन चेंज हो गई तो वहां तो सारा गेम ही बेटा N one V one is equals to N two V two पे चलता है।
तो इसका मतलब है कंसंट्रेशन चेंज होगी, तो या तो फिर आप हर एक रीडिंग या हर एक एक्सपेरिमेंट से पहले उसको फिर से कंसंट्रेशन उसकी निकालोगे, तो ये तो मुश्किल काम हो जाएगा। ठीक है, जहाँ पर K two C R two O seven नहीं है वहाँ पर हम N A two C R two O seven को प्रेफर कर लेते हैं, but this is not the primary standard, है ना। उसको क्या, this will be considered as, as secondary standard, ये प्राइमरी रहेगा। रीजन है उसका हाइग्रोस्कोपिक नेचर नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। Preparation of K two C R two O seven, preparation बात कर लेते हैं K two C R two O seven की। क्रोमाइट ओर से इसकी प्रिपरेशन की जाती है। क्रोमाइट ओर होता है बेटा ये वाला F E C R two O four. इसका जब हवा में ऑक्सीडेशन किया जाता है तो आयरन प्लस तीन में आ जाता है, क्रोमियम प्लस छह में आ जाता है। आयरन का भी ऑक्सीडेशन स्टेट होता है, ऑक्सीडेशन होता है बिकॉज इसमें आयरन प्लस दो में होता है और क्रोमियम प्लस तीन में होता है, मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर आयरन प्लस तीन में आ गया और ये प्लस छह में आ गया, दोनों का ऑक्सीडेशन हो गया, हवा से दोनों में ऑक्सीडेशन कर लिया। फिर क्या करना है, बेसिक N A two C O three के साथ रिएक्शन करनी है। अब बेस को बेस तो खाएगा नहीं, यानी ये वाली रिएक्शन तो नहीं होगी, तो फिर ये वाला किसके साथ रिएक्शन करेगा, तो N A two C R O four के साथ करेगा सिर्फ। ये दोनों N A two C R O, redox change नहीं है, क्रोमियम अभी भी प्लस छह में है। और आपको पता है कि ये क्रोमेट आयन है और क्रोमेट आयन का कलर कैसा होता है बेटा, येलो होता है। तो सोडियम क्रोमेट का येलो सॉल्यूशन बन जाता है। और क्रोमेट को डाइक्रोमेट में कैसे बदला जाता है, मीडियम को एसिडिक करके H two S O four ले लो, डाइक्रोमेट में बदल गया, ऑरेंज सॉल्यूशन हो गया, ठीक है। लेकिन हमको N A two C R two O seven नहीं बेटा, K two C R two O seven बनाना है, हम के सी एल के साथ रिएक्शन कर देंगे और इसके ऑरेंज क्रिस्टल्स आ जाएँगे, है ना। और हमने पढ़ा कि इसकी सॉल्युबिलिटी कम है, तो सॉल्यूशन में पहले ये वाला जो है इजीली प्रेसिपिटेट हो जाएगा, इजीली क्रिस्टलाइज हो जाएगा। जब किसी की सॉल्युबिलिटी लो होती है तो उसका क्रिस्टलाइजेशन आसान हो जाता है, उसका जो के I P होता है वो ज्यादा होता है उसके के एस पी से। तो आप बोलोगे कि सर ये सवाल इस पर कैसे पूछा जा सकता है, तो मैं बोलूँगा ज्यादा से ज्यादा वो पूछ सकता है कौन से और से बनता है, अदरवाइज कोई आपको उसकी रिएक्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर आता है K M N O four, potassium permanganate, potassium permanganate. Metallurgy चल रहा है क्या? और देखा तो कह रहे मेटलर्जी चल रहा है क्या?
हाँ भाई, तो जो मैग्नेट आयन होता है वो M N O four two minus होता है और जो पर मैग्नेट आयन होता है वो M N O four minus होता है। ये बेसिक मीडियम में स्टेबल होता है, इसका कलर डार्क ग्रीन, ओ हो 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 हो, इसका कलर डार्क ग्रीन होता है और इसका कलर वायलेट ले लो, पर्पल ले लो, है ना, ये होता है पर मैग्नेट का। ये मैग्नेट है, इस तरह से बना लो, एम एन ओ फोर दो माइनस, दो सिंगल, दो डबल, यहाँ पर एक ही माइनस तो एक सिंगल तीन डबल। अब साफ दिख रहा है कि इसका एवरेज बॉन्ड, इसका फॉर्मल चार्ज क्या आ जाएगा, माइनस टू बाई फोर, इसका एवरेज बॉन्ड ऑर्डर क्या आ जाएगा, सिक्स बाई फोर, ये छह बॉन्ड है, बाई फोर हो जाएगा। इसका क्या आएगा, इसका आएगा यहाँ पर डबल बॉन्ड ज्यादा है, यहाँ पे सात बॉन्ड है, टोटल सेवन बॉन्ड है, सेवन, तो सेवन बाई फोर आएगा। अब छह बाई सिक्स बाई फोर और सेवन बाई फोर में बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा किसका होगा, सेवन बाई फोर का। अब सेवन बाई फोर का बॉन्ड ऑर्डर, इसका बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा आएगा तो इसकी बॉन्ड लेंथ कम आएगी, तो ये इसकी बॉन्ड लेंथ कम है, बिकॉज इसका बॉन्ड ऑर्डर क्या है, ज्यादा है। इसमें दो D pi P pi bond है, टेट्राहेड्रल है। इसमें भी दो डी, इसमें तीन D pi P pi bond है, टेट्राहेड्रल है। देख लो इसमें कुछ भी ऐसा है नहीं खास। चले भाई, ये देखो और कुछ बात लिखी हुई है इसमें। <clears throat> डार्क ग्रीन कलर पैरामैग्नेटिक, क्योंकि इसमें एक अनपेड इलेक्ट्रॉन है। मैंगनीज यहाँ पर प्लस छः में है और मैंगनीज यहाँ प्लस सात में है, तो ये जीरो है, इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो ये डायामैग्नेटिक है। बट एनसीईआरटी ने एक चिमटी काट के निकल गया। एनसीईआरटी कहता है temperature dependent weak paramagnetism present होता है इसमें, कि टेम्परेचर बढ़ाने पर छोटा मोटा, वैसे तो ये डायामैग्नेटिक है बट टेम्परेचर बढ़ाने पर छोटा मोटा पैरामैग्नेटिज्म दिखा सकता है। और ये बात लिख के उल्लू के पट्टे ने एक बात और लिख दी कि ये, लेकिन ये बात करना ना सेल बियॉन्ड द डिस्कशन वाली बात है, या ना, अभी ट्वेल्थ लेवल पे ऐसी बातें हम नहीं बता सकते। अरे तो दादा लिख के क्यों गया, लिख के क्यों गया, है ना, तू डायामैग्नेटिक लिख के खुश था ना, तो ये तू ते, तेरे को ये मजा आया क्या इतना सा लिखने में, वो लिख के चला गया। डायामैग्नेटिक है समझ आता है, कह रहा टेम्परेचर डिपेंडेंट पैरामैग्नेटिक होता है, लेकिन इसके बारे में अपन बात अभी नहीं कर सकते क्योंकि ये लेवल यहाँ का नहीं है, बारहवीं क्लास का लेवल नहीं है। अच्छा ठीक है भाई, बता के क्यों गए। Ligand to metal charge transfer होता है, उसकी वजह से इसमें कलर होता है, एलएमसीटी बोलते हैं उसको, है ना, इसमें कलर की वजह होती है ligand to metal charge transfer. Okay.
प्रिपरेशन KMnO4 की। KMnO4 को बनाया जाता है पायरोलू, है ना, पायरोलूसाइट और MnO2 होता है। उसको दोनों में से कोई एक चीज कर सकते हो। मीडियम को बेसिक करना है हमको। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आप एयर ले सकते हो, आप पोटेशियम नाइट्रेट ले सकते हो, दोनों में से कोई भी ले सकते हो। जब ऑक्सीडाइज करोगे तो चार मैंगनीज चार से छह में आ जाएगा, छह तक तो आप इससे ला सकते हो, लेकिन छह वाले को सात में ले जाना इंपॉसिबल है। इंपॉसिबल तो नहीं है, लेकिन हल्के लोगों का काम नहीं है, कुछ अलग करना पड़ेगा। अलग कैसे करना है, जो ये तो है मैग्नेट आयन, ये है परमैंगनेट आयन, कि या तो मीडियम ले लो एसिडिक। अब एसिडिक मीडियम लेने पर वो आ तो जाता है प्लस सात में, लेकिन हमको पता है कि नुकसान भी होता है, वो डिस्प्रपोर्शनेट हो जाता है। प्लस छह से सात में और चार में जाना डिस्प्रपोर्शनेशन कहलाता है, डिस्प्रपोर्शनेशन कहलाता है। तो इसमें हमको नुकसान है कि जितना मैंगनीज प्लस छह में था वो सबका सब प्लस सात में नहीं आया, कुछ प्लस चार में भी चला गया। तो ये वाला ऊपर वाला मेथड आप लेबोरेटरी के लिए यूज करो, समझ में आता है, लेकिन इंडस्ट्री यूज नहीं करती। इंडस्ट्री में या तो इलेक्ट्रोलाइसिस होता है कि इसने बोला मैं छह से सात में नहीं जाऊंगा, आपने बोला करंट से अच्छे अच्छे जाते हैं, इधर आ चल के एम एन ओ फोर निकाल, बन गया। फिर आप जो है अलग चीज लेके आए, बोले यार ओजोन का बहुत नाम सुना है, बहुत नामी गिरामी पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, अच्छे अच्छों को ऑक्सीडाइज कर देता है, जो किसी के बस में नहीं आ रहा होता है उसको ओजोन के सामने लाया जाता है, ओजोन को बुलाया जाता है, कह रहा कि एक सेकंड देखना भाई, है ना, कह रहा है ऑक्सीडाइज नहीं होऊंगा, कह रहा ओजोन कहेगा कि प्यार से कर दूंगा, कोई टेंशन ही नहीं है। तो ओजोन भी पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो ओजोन से आप ये काम कर सकते हो कि छह से सात में ला सकते हो, क्योंकि मैंगनीज प्लस छह में, इनफैक्ट मैंगनीज प्लस चार में भी बहुत स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, है ना। तो छह में तो हो गई, और सात में तो बावड़ा है ये, सा, सात में तो क्या है ये पागल होता है, सात में तो पावरफुल, खुद ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है पावरफुल। ये देखो आ जाओ ऑक्सीडाइजिंग पावर की बात कर लेते हैं, K two C R two O seven और K M N O four के ऑक्सीडाइजिंग पावर की बात कर लेते हैं। Both are strong oxidising agent, दोनों के दोनों भयंकर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। कारण जो अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडाइज ऑक्सीडेशन स्टेट में है, both Mn plus seven and chromium plus six are present in highest oxidation state. जो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है वो भूखा होता है, और जो भूखा होता है उसको इलेक्ट्रॉन की भूख लगती है, यानी वो अपना रिडक्शन कराने के लिए पागल हो रखा होता है, और जो अपना रिडक्शन करवाता है उसी को ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहते हैं।
अब इसमें भी मैंगनीज जो है वो ज्यादा पावरफुल होता है, बिकॉज मैंगनीज जो है वो सात से दो में आता है और सात से दो में आने का मतलब है स्टेबल डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन उसको नजर आता है। तो ये जल्दी जल्दी इलेक्ट्रॉन खाता है क्योंकि इसको पता है कि मैं फटाफट फटाफट प्लस दो में आ जाता हूं, डी फाइव स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन हो जाता हूं। तो get easily reduced to achieve stable D five configuration, that's why manganese plus seven is more stronger oxidizing agent than chromium plus six. तो ऑर्डर क्या बनेगा? M N O four, M N O four minus ज्यादा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा और डाइक्रोमेट आयन थोड़ा हल्का ऑक्सीडाइजिंग, हल्का बोले तो इससे हल्का। लेकिन बात पता है क्या है, यहां पर मैंने एक ऑर्डर लिखा है, इन दोनों के बीच में एक क्लोरीन आता है, इन दोनों के बीच में क्लोरीन आता है। अब बात को समझना कि क्लोरीन से इलेक्ट्रॉन ये छीन सकता है, लेकिन डाइक्रोमेट इससे इलेक्ट्रॉन नहीं छीन सकता क्योंकि डाइक्रोमेट इससे पीछे आ रहा है। तो डाइक्रोमेट स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, लेकिन इतना भी नहीं कि क्लोरीन से भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाए। और इसके बाद आता है वेनेडियम जो है plus five, vanadium plus five भी अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, लेकिन वो पीछे ही आता है। ये ऑर्डर आपके एनसीईआरटी इन टेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है, इसको अच्छे से देख लेना, इन टेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है। अब ऑक्सीडाइजिंग रिएक्शन, अब दोनों जब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं तो ऑक्सीडाइज करेंगे, तो देख लो बस फर्क इतना है कि एसिडिक मीडियम में परमैंगनेट कलरलेस हो जाएगा, मैंगनीज प्लस टू में आ जाएगा, और बेसिक मीडियम में फेंटली बेसिक मतलब वेरी लेस बेसिक या न्यूट्रल में ये एम एन ओ टू यानी कि प्लस चार में आ जाएगा। तो अब ये लगातार जो देख लीजिए आप, प्लस दो प्लस तीन चार दो चार माइनस दो जीरो, ठीक है, ऑक्जेलेट को सी ओ टू में बदल दिया और night N O two minus N O three plus में plus N O three minus plus पाँच, एस ओ टू प्लस चार, S O four two minus plus छः, C L minus B R minus I minus, C L two B R two I two, ये सब ऑक्सीडाइज कर रहा है, ये लगातार M N O four minus इन सबको ऑक्सीडाइज कर रहा है, ये इसकी ऑक्सीडाइजिंग रिएक्शंस हो गई, ठीक है। ये अगर आप एक बच्चा लिख रहा है कि बाउंस हो रहा है, अब अगर आपको ऑक्सीडेशन रिडक्शन नहीं पता है तो बाउंस ही होएगा बेटा, है ना। रिडॉक्स के मैं क्या बताऊं इसमें कि ये ऑक्सीडाइज कर रहा है, कर रहा है, करेगा, क्या कर सकता है। फर्क क्या है वो ध्यान रख लेना, इंपॉर्टेंट सवाल है, इस बार जेईई मेंस में पूछा है और नीट में भी आ गया है, नीट में भी पूछ चुके हैं वो ये सवाल कि न्यूट्रल या फेंटली बेसिक मीडियम में आई माइनस को ये आई ओ थ्री माइनस में कन्वर्ट करता है।
जबकि वहां पर एसिडिक मीडियम में ये आई माइनस को आई टू में ही ले जा पाता है। ये दो चेंजेस देख लेना भाई। ये एक तो देखो जब मीडियम एसिडिक है तो के एम एन ओ फोर जो है वो आई टू में कन्वर्ट कर रहा है आई माइनस को, वही M N O four minus जब मीडियम न्यूट्रल या बहुत कम बेसिक है तो आई ओ थ्री माइनस में आयोडेट में कन्वर्ट कर रहा है। ये इस बार JEE मेंस में पूछ चुके हैं और नीट में भी आ चुका है ये सवाल, ठीक है। बाकी तो दिख ही रहा है, वो तो सेम है। ये दो ऊपर के हैं वो तो उधर के जैसे ही बेटा सेम है। ओके, एक और चीज ध्यान रखना, जब मीडियम न्यूट्रल और फेंटली बेसिक होगा तो मैंगनीज सात से चार में आएगा और उधर सात से दो में आएगा। और ये आप रिडॉक्स में पढ़ते हो कि एसिडिक मीडियम में मैंगनीज प्लस दो में ज्यादा स्टेबल होता है। ठीक है भाई, ओके भाई। ये डाइक्रोमेट की ऑक्सीडाइजिंग पावर वही सेम, आयरन दो से तीन में है ना, टिन दो से चार में, आई माइनस आई टू में, एच टू एस एस में, ठीक है, और C L minus C L two में ना ना ना, ये भाई साहब आगे बैठते हैं, ये नहीं छीनने देगा इलेक्ट्रॉन। हाँ, बी आर से छीन लो, बी आर माइनस से छीन लो, आई माइनस से छीन लो, छीन लिया आई माइनस से, बी आर माइनस से भी छीन लो, लेकिन सी एल माइनस से ये इलेक्ट्रॉन नहीं छीन सकता, क्योंकि अभी आपको मैंने फाइनल ऑर्डर यहां बताया था कि ये इससे आगे बैठता है तो ये इसको इलेक्ट्रॉन छीनने नहीं देगा। तो इसीलिए बस इसका ध्यान रखना, ये सी एल माइनस को ऑक्सीडाइज नहीं कर सकता। और ये ऑरेंज से ग्रीन में कन्वर्ट हो जाएगा जब ये चेंज होगा, तो वो क्रोमियम प्लस छह से इधर आ जाएगा बेटा प्लस तीन में, प्लस छह में उसका कलर ऑरेंज होता है और प्लस तीन में इसका कलर क्या हो जाएगा, ग्रीन। ये लो, ये कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, क्वेश्चंस ने, क्वेश्चन ही मान लीजिए। देखो ऑरेंज कलर के चेंजेस देखना, सी ओ टू के साथ जब आप इसकी रिएक्शन कर सकते हो, ये अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में, ये भी अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में, जब दोनों अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में हो तो क्या करेंगे, एक दूसरे का मुंह ही देखेंगे, मुंह देख लिया, नो रिएक्शन, कुछ नहीं कर सकते। लेकिन ये प्लस चार में है और हम जानते हैं कि सल्फर प्लस चार से प्लस छह में जा सकता है, यानी ये रिड्यूसिंग एजेंट का काम कर सकता है। अगर ये रिड्यूसिंग एजेंट का काम करेगा तो इसको रिड्यूस कर सकता है। इस क्रोमियम को प्लस छह से पहुंचा दिया प्लस तीन में, ये कुछ ऐसा कंपाउंड बन जाता है बेटा जो कि ग्रीन कलर का होता है। और ये तो पता ही है कि डाइक्रोमेट को बेसिक मीडियम दिखाओगे तो क्रोमेट में बदल जाएगा, येलो कलर का हो जाएगा, तो हमको पता ही है। ये लो, चलिए नेक्स्ट, कुछ ऐसे सवाल जो अगर मैं कहूं कि बहुत हाई लेवल के क्वेश्चंस आ सकते हैं, वो कुछ ऐसे सवाल हैं, है ना। चाहे इनको याद करके चले जाना, फर्क नहीं पड़ता, मैंने तो समझा रखे हैं खैर, है ना, कि M N O four minus can not be decolorized. जो अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है वो रिड्यूसिंग एजेंट का काम नहीं कर सकता, तो सी ओ टू इसको कभी भी डीकलराइज नहीं कर सकता। अब सल्फर प्लस चार में है, कर सकता है। एफ ए एस का मतलब होता है फेरस अमोनियम सल्फेट, जिसको बोलते हैं मोहर सॉल्ट। फेरस बोल रहे हो तो अपने आप में आप आयरन को प्लस दो में ही बोल रहे हो, और प्लस दो का आयरन जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट का काम कर जाएगा, यानी कि वो भी इसको डीकलराइज कर जाएगा। एच सी एल, ये सी एल माइनस है, एच सी एल में सी एल कहाँ है, माइनस में है, और आपको पता है कि M N O four minus C L से आगे बैठता है, तो यानी सी एल माइनस से ये M N O four minus electron छीन सकता है, यानी कि ये सी एल टू में बदल सकता है और ये रिड्यूसिंग एजेंट का काम कर सकता है, तो उसका कलर बदल सकता है। तो आंसर हो गया सी ओ टू। ठीक है भाई। जुनेद खान कह रहा है नहीं समझ आ रहा है, अरे छोड़ दे यार, छोड़ दे इस चैप्टर को, दूसरा पढ़ लेना, ठीक है। दूसरा मतलब इस चैप्टर को छोड़ के चल जाना, कोई बड़ी बात नहीं, कोई टेंशन नहीं। जीरो और वन की प्रोबेबिलिटी है, तुमने तो जाने कितनी छोड़ने की बात कर रखी होगी। इसमें क्या समझाऊं कि जो उसको वो कब डीकलराइज होगा, जब वो प्लस दो में आएगा, है ना। और इसको डीकलराइज करने के लिए सात से दो में लाना पड़ेगा रिक्वायर्ड रिड्यूसिंग एजेंट। इसको रिड्यूस करने के लिए रिड्यूसिंग एजेंट की रिक्वायरमेंट होगी, ये नहीं काम कर सकता रिड्यूसिंग एजेंट का मतलब ये इसको डीकलर नहीं कर सकता भाई, है ना। और कैसे समझाऊं, और कैसे समझाऊं, ये सवाल ऐसे सवाल है ना जो एनसीईआरटी में कहीं न कहीं दिए हुए हैं, इधर उधर इन टेक्स्ट हो गए, कहीं हो गए, और ये ऐसे, और ये सेम सवाल आ चुका है एआईपीएमटी 2007 में, आई थिंक, जहां तक मुझे ईयर तो नहीं पता, बट हाँ एआईपीएमटी में आया हुआ सवाल है, ये सवाल एआईपीएमटी में आया हुआ है, सेम टू सेम डिट्टो। अगला सवाल कह रहा है कि एक रिएक्शन है ये वाली, ठीक है, इसमें जब ये रिएक्शन होती है तो मीडियम में हाइड्रोक्सिल आयन बनते हैं, बेसिक मीडियम मतलब OH माइनस बनते हैं। इन OH माइनस को फटाफट हटाना होता है, क्योंकि अगर मीडियम में OH माइनस रहे तो मीडियम बेसिक हो जाएगा, और अगर मीडियम बेसिक हो गया तो परमैंगनेट ये रहा, मैग्नेट ये रहा, और आपको पता है कि मैग्नेट आयन बेसिक मीडियम में स्टेबल होता है। अगर आपने वहां से OH माइनस नहीं हटाए है ना, न्यूट्रल नहीं किया मीडियम को तो रिएक्शन बैकवर्ड आएगी और वापस ये बन जाएगा। तो जरूरी है कि अगर हमको परमैंगनेट का परसेंटेज यील्ड बढ़ाना है तो हमको OH माइनस को रिमूव करना पड़ेगा। पहले तो आपने सवाल समझा, अच्छा सवाल है, समझा, सवाल समझ आया कि हमको रिएक्शन को फॉरवर्ड रखने के लिए इस OH माइनस का इंतजाम करना है। OH माइनस का इंतजाम करने के लिए H प्लस चाहिए। OH माइनस का इंतजाम करने के लिए क्या चाहिए? H प्लस चाहिए। तो H प्लस चाहिए या OH माइनस का इंतजाम करने के लिए मीडियम का क्या करना जरूरी है? एसिडिक। भाई ये बेसिक मीडियम रहेगा तो उधर चला जाएगा। तो चलते हैं, हमने एसिड ले लिया HCl, क्या ले लिया हमने? HCl। जैसे ही HCl गया वहां पे, HCl पर नजर पड़ी MnO4 माइनस की, मतलब इधर आ, इधर आ। क्या बोला, इधर आ, इधर आ, यहां क्या कर रहा है? कह रहा है वो मीडियम को एसिडिक करने आया हूं, HCl के साथ हूं। अरे बोले HCl के साथ है तो क्या हुआ, तुझे तो पता है कि मैं Cl माइनस को Cl2 में बदल देता हूं, तो निकल यहां से, ठीक है। और अगर मैं Cl2 में तेरे को बदल दूंगा तो मैं खुद, है ना, मैं खुद प्लस सात में नहीं बचूंगा। अगर मैं तेरे साथ रिएक्शन कर लूंगा तो मैं खुद प्लस दो में चला जाऊंगा, तो इस रिएक्शन का क्या अचार डालेंगे मेरे, तो मैं ही खराब हो जाऊंगा, जो प्रोडक्ट हमको चाहिए वो ही खराब हो जाएगा। बोला HCl को रवाना किया, बोला HCl को नहीं भेजेंगे, HCl अंदर गया तो गड़बड़ हो जाएगा भाई, ठीक है। KOH तो ऑब्वियस सी बात है, बेस को हटाने के लिए बेस नहीं भेज सकते ना, तो इसका तो कोई बेस ही नहीं है, हटा दूं, ठीक है। SO2, SO2, SO2 प्लस चार रिड्यूसिंग एजेंट, ये भाई साहब भी जाके इसके साथ खेल गए, इसको प्लस दो में कर दिया। वही बात जो इसने करी वो इसने भी कर ली, तो इस अपना प्रोडक्ट खराब हो जाएगा। ये इसको नहीं छेड़ना है, इसको साथ में ही रखना है, अपना प्रोडक्ट खराब हो जाएगा। बोला SO2 को भी नहीं भेजेंगे, ये भी मीडियम एसिडिक नहीं करेगी, गैस एसिडिक है बट नहीं करेंगे। अब देखो CO2, CO2 अगर पानी में जाएगी, CO2 अगर पानी में जाएगी तो मीडियम एसिडिक होगा, और CO2 में क्योंकि कार्बन प्लस चार में है तो इसके और इसके तो कुछ होता ही नहीं है, अपन ने पहले भी इनको साथ में रख के देखा, ये तो मुंह ही देखते हैं एक दूसरे का, तो ये इसको नहीं छेड़ेगा, नहीं छेड़ेगा तो नहीं छेड़ेगा, साथ के साथ CO2 अगर जाएगा तो CO2 एसिडिक है, मीडियम को एसिडिक करेगा, OH माइनस रिमूव होंगे, यानी मीडियम जो है वो कर लेगा। मतलब अब हमको समझ आ गया कि CO2 को भेजो रे, CO2 मीडियम को एसिडिक भी करेगा, न्यूट्रल भी करेगा और इसके साथ भी छेड़खानी नहीं करेगा। तो आंसर आ गया, इसका भी आंसर आ गया CO2।
समझ आई? D ब्लॉक ऐसा टॉपिक जिसमें इंटरेस्ट नाम का आई नहीं है, इंटरेस्ट का आई नहीं है। अगला सवाल देखिए, भयंकर सवाल। For titration of KMnO4 with FAS, that is your ferrous ammonium sulphate, Mohr salt, जिसमें आयरन प्लस दो में होता है, इन एसिडिक मीडियम, है ना, इसका टाइट्रेशन होता है, ठीक है, टाइट्रेशन होता है तो एसिडिक मीडियम की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो इस टाइट्रेशन के लिए मीडियम को एसिडिक कौन से एसिड से किया जाए? सवाल को समझना। कह रहा है कि KMnO4 का KMnO4 यानी MnO4 minus Fe plus two यानी कि ये कहां से आया, FAS से, फेरस अमोनियम सल्फेट से, इन दोनों की रिएक्शन करवानी है, टाइट्रेशन करवानी है, मीडियम एसिडिक चाहिए, कौन सा एसिड लेकर आए? पहला एसिड हमने देखा कि HCl, HBr, HI ले आए क्या? तो मैंने कहा कि एक बार इससे पूछ लो, जैसे ही ये सब अंदर जाएंगे ये इनको निपटा देगा किसमें, इसको निपटा देगा Cl2 में, इसको निपटा देगा Br2 में और इसको निपटा देगा I2 में। अब समझना, अगर ऐसा होगा तो ये प्लस दो में आ जाएगा। अब आप बोलोगे सर प्लस दो में ही तो लाना है, तो मैं बोलूंगा बेटा प्लस दो में तो लेकर आना है, लेकिन इससे इलेक्ट्रॉन लेकर प्लस दो में लाना है। बात को समझना, मैं मानता हूं कि अगर ये तीनों गए तो प्रोडक्ट तो Mn plus two बन जाएगा, लेकिन बात वो नहीं है, टाइट्रेशन किसके बीच में है, इन दोनों के बीच में, तो लेनी देनी इनकी चलनी चाहिए, ना कि कोई तीसरा मैदान में कूद के इसको M plus two में, M N plus two में बदल दे। तो वो अगर आ गए तो ये प्रोडक्ट प्लस दो में आ जाएगा, ये तो मुंह देखता रह जाएगा, बोले अरे यार ये क्या हो गया, ये कौन ले गया इलेक्ट्रॉन, ये बैठा है, इन दोनों को भिड़वाना है। तो ऐसा कोई एसिड लेना है जो ना इसके साथ छेड़खानी करे ना ही इसके साथ छेड़खानी करे, वो अपना सीधा सीधा H plus दे, कोई छेड़खानी नहीं करे। तो अगला लिया HNO3, हमने सोचा ये सिर्फ H plus देगा अंदर जाके, ये भाई साहब अंदर गए तो नाइट्रेट आयन कहां रुकने वाला था, वो तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, नाइट्रेट आयन कहां रुकने वाला था, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। उसने Fe plus two को पकड़ लिया, बोला उसको तो नहीं पकड़ा क्योंकि उसको तो ऑक्सीडाइज कर ही नहीं सकता, वो तो अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में है बेटा, वो तो कहां बैठा हुआ है प्लस सात में, तो नाइट्रेट आयन उस प्लस सात वाले को तो ऑक्सीडाइज कर नहीं सकता, लेकिन इस दो वाले को तो तीन में बदल सकता है। तो इसने और नई चाल छेल-, खे-, खेली, ये आयरन को प्लस दो वाले को बुला लिया, बोले तू आजा तू आजा मैं तेरे को प्लस तीन में बदल देता हूं। इसने आयरन को प्लस तीन में बदल दिया, जबकि हमको आयरन प्लस तीन में चाहिए, यस, लेकिन इन दोनों की रिएक्शन से इलेक्ट्रॉन चेंज होना चाहिए। ये बीच में जो एसिड, ये एसिड ऐसे एसिड हैं जो अंदर जाकर प्रोडक्ट या रिएक्टेंट के साथ पंचायती कर रहे हैं, ये रिएक्टेंट्स के साथ पंचायती कर रहे हैं दोनों।
तो इसको भी हटाओ, बोले इसको भी नहीं ले सकते। फिर अगर आंसर है ठीक है डाइल्यूट H2SO4 हम लेंगे, तो आंसर है जो आ, मतलब अगली बात यह है कि कंसंट्रेट H2SO4 क्यों नहीं लिया, आइए समझाता हूं। अगर आप कंसंट्रेट H2SO4 लेते हो तो यस वो ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी तो नहीं दिखा सकता, क्योंकि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट में उसका बाप यहां बैठा है Mn plus seven, उसको तो ये ऑक्सीडाइज नहीं कर सकता, मानता हूं मैं। तो ये चुपचाप जाएगा और H प्लस देगा। क्या देगा? H प्लस देगा। जब ये H प्लस देगा तो यहां पर परमैंगनिक एसिड बनेगा। जैसे ही परमैंगनिक एसिड बना, कंसंट्रेट H2SO4 को उसकी खोई हुई शक्तियां याद आएगी। कहता है पानी, ये पानी सूंघ के बता देता है, ये पानी सूंघ के उसको खींच लेता है, उसकी खोई हुई शक्तियां आएगी, उसको पता चलेगा कि मैं कंसंट्रेट H2SO4 हूं, मीडियम में कंसंट्रेट H2SO4 रहेगा, कहेगा मैं तो डिहाइड्रेटिंग एजेंट हूं, अच्छे अच्छों का पानी निकाल देता हूं। क्या कहता है? अच्छे अच्छों का पानी निकाल देता हूं। अब अगर परमैंगनिक एसिड के दो मोल में से एक H2O निकल जाएगा तो फाइनली क्या बनेगा? Mn2O7, which is green oily covalent compound. यहां तक तो ठीक है, but it is explosive in nature, यानी कि अगर आप कंसंट्रेट H2SO4 लेते हो तो धमाका हो जाएगा। क्या हो जाएगा? धमाका। ऊपर वाले नहीं ले सकते, नीचे वाला नहीं ले सकते, सबसे नीचे वाला नहीं ले सकते, धमाका हो जाएगा। तो हम क्या लेंगे? डाइल्यूट H2SO4। बेचारा सिंपल बैठ के, है ना, क्योंकि सल्फर पहले से कहां पे है? प्लस छह में है, ठीक है, सल्फर प्लस छह में है, ये प्लस सात में है, दोनों अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम आपस में तो रिएक्शन करेंगे नहीं। फिर इसके पास बचती है एक ही शक्ति H प्लस देने की, कह रहा कि मैं तो एसिडिक प्रॉपर्टी दिखाता हूं, ले जाओ, तो आप सिर्फ कौन सा यूज कर सकते हो? Dilute H2SO4। Reaction of KMnO4 with Na2C2O4 sodium oxalate in acidic medium becomes faster after some time. Why? इसी तरह से सवाल पूछा जाएगा, इसी तरह से इसका आंसर देना है, बिकॉज इस रिएक्शन में मैंगनीज प्लस टू बनेगा ऑब्वियसली, है ना। ये हमने रिएक्शन पढ़ी है कि वो ऑक्सैलेट को CO2 में कन्वर्ट करता है, खुद प्लस दो में आ जाता है, है ना। और जो Mn प्लस टू इस रिएक्शन में बनेगा वो रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज कर देगा। वो क्या कर देगा? रेट ऑफ रिएक्शन को क्या कर देगा? इंक्रीज कर देगा। मैं तुम इतने देख रहे हो, लाइक तो बढ़ ही नहीं रहे, लाइक बढ़ा दो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, घंटे के बटन को दबा दो। हाँ चलो।
अगला सवाल, ये सवाल भी इसी तरह से पूछा जाएगा और इसका आंसर ऐसे ही देना है कि KMnO4 और H2O का जो इनोड सेल होता है वो पॉजिटिव होता है। That means, uh, manganese plus seven में इतना पावरफुल है कि H2O में से O2 को रिलीज करवा सकता है, ये कर सकता है। बट प्रॉब्लम पता है क्या है कि ये काइनेटिकली बहुत स्लो रिएक्शन होती है। ई नोट सेल, डेल्टा जी, वो सब थर्मोडायनेमिक्स है। थर्मोडायनेमिक्स ये कहती है कि ये दोनों आपस में रिएक्शन कर सकते हैं, लेकिन बात है कि रेट ऑफ रिएक्शन बहुत स्लो होती है। जब तक ये रिएक्शन करेंगे तब तक हम हमारा टाइट्रेशन कर लेते हैं, because the kinetically it is a very slow reaction. ये रिएक्शन इतनी स्लो होती है, है ना, कि आप एक्वस मीडियम यूज कर सकते हो, KMnO4 के साथ आप पानी यूज कर सकते हो, है ना, लेकिन थर्मोडायनेमिक्स कहती है कि KMnO4 पानी को निपटा सकता है, पानी को ऑक्सीडाइज कर सकता है, खराब कर सकता है वो, क्योंकि उनका ई नोट सेल पॉजिटिव है, मतलब वो रिएक्शन हो सकती है, लेकिन रिएक्शन की रेट जो है ना वो बहुत स्लो होती है। यही आंसर देना है आपको। हाँ यस, बढ़ गए, बढ़ गए, बढ़ गए, बढ़ गए, और लगे रहो, लगे रहो, घंटी के बटन को भी दबाओ। अब आता है F BLOCK, है ना। आ, इसमें खैर हालाँकि गड़बड़ है, जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वगैरह ये पीरियोडिक टेबल में मैंने उम्मीद वगैरह में बता रखे हैं, वहाँ से देख लेना। मेन मुद्दे की बात आती है लेंथेनॉइड्स एक्टिनॉइड्स की बात आती है। लेंथेनॉइड्स में इलेक्ट्रॉन फोर एफ में भरे जाते हैं, पुअर शील्डिंग है, कॉन्ट्रैक्शन, जेड इफेक्टिव सब बात कर चुके हैं। हाँ, कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस तीन होती है, ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो नहीं करते। फाइव एफ में भरेंगे और ज्यादा पुअर शील्डिंग होगी, मोर पावरफुल कॉन्ट्रैक्शन होगा, है ना। इस actinoid contraction is more powerful than lanthanoid contraction आज बता दिया है। मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सेवन, ये वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर सकते हैं। ध्यान देना बेटा, एक बार सवाल बन चुका है यहाँ पे कि वो तो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं दिखाते, ये दिखाते हैं। और इनमें भी जो न्यूज़पेपर पुराना है एन पी पी यू, वो प्लस सेवन कितना पुराना है, सात साल पुराना है। ऐसे याद रखोगे, न्यूज़पेपर पुराना सात साल पुराना, ठीक है। तो प्लस सेवन कौन दिखाता है, न्यूज़पेपर पुराना, सात साल पुराना। उसके बाद ये कुछ रिएक्शंस हैं, ये देख लेना आप, इसमें कुछ खास है नहीं। लेंथेनॉइड्स जो होते हैं वो प्लस तीन इनकी कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट है, प्लस तीन इनकी कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो इनको प्लस तीन में रखते हुए किसके साथ क्या प्रोडक्ट बनेगा, है ना। O2 है तो कैसे बनेगा, O2 minus plus तीन एल ऐसा बन जाएगा, ऐसा बन जाएगा। ये एल एन थ्री प्लस है और एन थ्री माइनस है तो क्या बन जाएगा, एल एन एन, ये एल एन ओ एच का whole thrice, L N C L three, इस तरह से, ठीक है भाई। इसमें कुछ है ही नहीं खास बात बताने लायक।
Almost all trivalent ions of lanthanoids are colored except Lalu. Lalu colourless हैं, समझा? लालू जो है वो क्या होता है? कलरलेस होता है। लालू कलरलेस होता है, ध्यान रखना। लालू क्या होता है? कलरलेस। ओके, याद रहेगा। हाँ, सफेद बाल colourless. Lanthanum L A plus three, cerium plus four, ये एफ जीरो होते हैं। और वाई बी प्लस टू और ल्यूटेशियम प्लस तीन, ये एफ फोर्टीन होते हैं। अब दोनों में ही चाहे एफ जीरो हो चाहे एफ फोर्टीन हो, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो हो जाएंगे तो ये डायामैग्नेटिक हो जाएंगे। ठीक है। Which of the following pairs are both the ions coloured in aqueous solution? कह रहा है कि दोनों आयन कलर्ड होंगे। अगर आप बात करते हो कॉपर प्लस वन की तो डी टेन हो जाता है, काट दो रे। Scandium plus T zero D zero, काट दो काट दो, एक ही बचा ऑप्शन सेकंड, सेकंड ऑप्शन बचा, सिर्फ सेकंड ऑप्शन बचा, बाकी ऑप्शंस कट गए, बाकी ऑप्शंस कट गए, दोनों के दोनों कलर्ड चाहिए उसको, बाकी ऑप्शन कट गए। ये लो, समझ आया? समझ आ गया सबको? Yes, good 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 good. इस तरह से करते हैं सवाल, है ना। चलिए ओके, अगला सवाल। Which of the following elements with the following outer orbital the largest number of oxidation. देखो जो ऑक्सीडेशन स्टेट की रेंज होती है ना बेटा, ऑक्सीडेशन स्टेट की रेंज वो क्या होती है? Y प्लस, है ना, Y, Y two, Y two X plus Y, ऐसे समझो। तो जो आपका Y होता है वो होता है, अ, इलेक्ट्रॉन्स इन एनएस, है ना, इलेक्ट्रॉन्स इन या एनएस इलेक्ट्रॉन बोल दो, एनएस इलेक्ट्रॉन। और जो आपका एक्स होता है, ठीक है, एक्स होता है वो क्या होता है? Unpaired electron in N minus one D. ठीक है, तो जैसे अगर मैं बात करूं इसकी, तो ये थ्री डी फाइव क्या है? वाई है, सॉरी थ्री डी फाइव क्या है? एक्स है, और फोर एस टू क्या है? वाई है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा इसमें, आप कैसे लिखोगे? जैसे three D five four S two है, तो इसके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? एन कितने हो गए? पांच, और वही आपके क्या कहलाते हैं, यही आपके क्या है? एक्स। ठीक है, ये आपका क्या है? वाई। तो टू टू फाइव प्लस टू, तो यानी कि ये हो जाएगा मैंगनीज प्लस दो से मैंगनीज प्लस सात। ये लो <clears throat> ऐसे निकालते हैं। आंसर हो गया कितना? आंसर हो गया चार। ऑक्सीडेशन स्टेट की रेंज ऐसे निकालते हैं, ऐसे, ठीक है भाई, X Y to X plus Y, ये ऑक्सीडेशन स्टेट की रेंज होती है। तो इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं जोड़ने, इसमें तो जितने हैं सब देखने। कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट लेंथेनॉइड्स की, चल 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 आगे आगे आगे, प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन। Uh, which of the following ion will exhibit color in aqueous solution? Scandium plus तीन, D zero काट, लेंथेनम लालू कलरलेस काट, बच्चा कौन सा? टाइटेनियम प्लस तीन। लालू कलरलेस काट दे, स्कैंडियम प्लस तीन, डी जीरो काट दे, एक ही बचा सिर्फ टाइटेनियम प्लस तीन। आ जाओ। Which of the following statement is not true? ठीक है, सबके सब सही है, सबके सब सही है, सबके सब सही है। आखिरी वाले पे नजर मारो, कह रहा है कि K two C R two O seven से पहले हम preference N A two C R two O seven को देंगे। हट, पागल समझा है क्या? नहीं देंगे, क्योंकि वो तो हाइग्रोस्कोपिक होता है, वो सेकेंडरी स्टैंडर्ड होता है, प्राइमरी स्टैंडर्ड तो बेटा K two C R two O seven ही होता है। क्लियर है? चलिए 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 चलिए, अगला सवाल खटाखट खटाखट। Yes, which of the following does not correctly represent the correct order? देखो टाइटेनियम प्लस तीन है ना, टाइटेनियम प्लस तीन, वेनेडियम प्लस तीन, क्रोमियम, इसका अनपेड इलेक्ट्रॉन वन आएगा, इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन दो आएगा, इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन थ्री और इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन मैंगनीज प्लस तीन में चार आएगा, है ना, प्लस दो में पांच। तो अनपेड इलेक्ट्रॉन ज्यादा तो मैग्नेटिक मोमेंट ज्यादा, ये सही है, है ना। नंबर ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट भी ज्यादा ही होगी, ये भी सही है। और सेकंड आयोनाइजेशन एंथैल्पी का ऑर्डर भी सही है। मेल्टिंग पॉइंट में यहां पकड़ो, यहां पकड़ो, यहां पकड़ो, ग्राफ में ये क्रोमियम था, उसके बाद एक ड्रॉप था मैंगनीज में, यानी क्रोमियम से मैंगनीज, क्रोमियम से मैंगनीज कम था, याद करो, याद करो। फिर यहां से वापस ऊपर जाके ऐसे आ रहा था ग्राफ, ऐसे ही आ रहा था मैंगनीज में, तो मैंगनीज का ज्यादा नहीं हो सकता बेटा, मैंगनीज का ज्यादा नहीं हो सकता, ये गलत हो गया। इसका मतलब है आंसर यही हो गया मेरे लाल, मेरे पीले, मेरे हरे। चल चल आगे, next. Which of the following statement related to lanthanum is incorrect? Basicity decreases as the ionic radius decreases. हाँ हमको पता है, है ना, फ्रॉम पीआर, ठीक है, हम तो यहाँ लेंथेनम से देख लो, सीने ये लो, है ना, से लेकर यहां तक ल्यूटेशियम तक साइज क्या होती है? डिक्रीज। साइज डिक्रीज तो ईएन इंक्रीज, ईएन इंक्रीज को एसिडिक नेचर इंक्रीज और बेसिक नेचर डिक्रीज।
ठीक है, बस ठीक है फिर। तो बेसिसिटी क्या हो रही है, डिक्रीज होनी चाहिए, डिक्रीज हो रही है, ये सही है। यूरोपियम प्लस दो शो करता है, ये हमने पढ़ा कि ये यूज होता है वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में, तो इसका मतलब है सही गलत कौन सा है, ये वाला है। एक्चुअली ये अपने आप में ही गलत स्टेटमेंट है। लेंथेनोइड्स हो गए, डी ब्लॉक हो गए, सबसे ऊपर एल्यूमिनियम, सबसे ऊपर एस ब्लॉक आता है, उसके बाद एल्यूमिनियम आता है रिएक्टिविटी सीरीज में अगर हम बात करें, उसके बाद d and F block के elements आते हैं। आइए आगे। Generally, transition elements from colored salt due to the presence of unpaired electrons, which of the following compound will be colored in solid state? Colored, colored, ये देखो जिंक 10 प्लस 2 में D10 हो गया, कॉपर D9 हो गया, सिल्वर प्लस वन में है, सिल्वर प्लस वन में D10 हो गया, सिल्वर प्लस वन में D10 हो गया, कॉपर प्लस वन में D10 हो गया। मेरे पास तो एक ही आ रहा है जिसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आएंगे, D9 आंसर हो गया सेकंड। आंसर कौन सा हो गया? सेकंड, है ना। एक ही है जिसमें D9 आ रहा है, बाकी सब में D10, D10, D10 आ रहे हैं। ये कॉपर प्लस वन है, D10 हो गया, ये सिल्वर प्लस वन है, D10 हो गया, ये जिंक प्लस टू है, D10 हो गया। आंसर हो गया बेटा second. Next, small amount of KMnO4 to concentrate H2SO4 करवा चुका हूं, Mn2O7 बनता है, एक्सप्लोसिव है ना, धमाका धमाका धमाका, ये धमाका वाला है बेटा, ये धमाका वाला है ना, धमाका है ना। जब आप मिलाओगे तो पहले परमैंगनिक एसिड बनेगा, परमैंगनिक एसिड से पानी निकल जाएगा, Mn2O7 बनेगा, धमाका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, ये रहा वो सवाल, which of the following will not act as oxidising agent? कौन है जो नहीं कर सकता? अरे क्रोमियम प्लस छह में कर जाएगा, इसका मतलब है ये रहा प्लस छह में, ये रहा प्लस छह में, ये तो कर जाएंगे, ये नहीं करेंगे एक और ये C B C B C B C B C B है ना, या B C B C B C B C B C, ये लो नहीं करेंगे। ये रहा वो सवाल, कौन नहीं करेगा? B C B C B C B C, ठीक है भाई, ठीक है। पता है आपको हायर ऑक्सीडेशन स्टेट स्टेबल होती है, यही सवाल है वो। Why is HCl is not used to make the medium acidic in oxidation state? क्योंकि वो Cl2 बन जाएगा, वो क्या बन जाएगा? Cl2 बन जाएगा, बस बात खत्म। एक बात कि ये इसको ऑक्सीडाइज करके किसमें कन्वर्ट कर देगा? Cl2 में, हमको पता है। तो ना तो HCl ले सकते हैं, ना HBr ले सकते हैं, ना HI ले सकते हैं, ना कंसंट्रेट HNO3 ले सकते हैं, ना, ना कंसंट्रेट H2SO4 ले सकते हैं। लेते हैं क्या? सिर्फ डाइल्यूट H2SO4। चलें आगे, ये देखो, ये थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है मुझे, यहाँ प्रिंटिंग एरर है, यहां से यहां, यहां से यहां, हाँ ये डाइक्रोमेट, ये क्रोमेट है, उल्टा लिखा हुआ है पहली चीज तो। तो डाइक्रोमेट से क्रोमेट है तो X का होना क्या जरूरी है? OH माइनस, और Y का क्या होना जरूरी है? H प्लस। तो X और Y क्या हो जाएंगे? OH माइनस H प्लस। आंसर हो गया, पहला आंसर सही है, पहला आंसर।
है ना, पहला आंसर। ठीक है भाई, खटाखट सवाल करिए, जल्दी करिए, आइए आगे बढ़ते हैं। ये रहा JEE मेंस के क्वेश्चन चालू, इस बार के JEE मेंस के। Mn is tetrahedrally surround by oxygen atoms, yes. अब जब ये टेट्राहेड्रली बोल दिया तो ऑक्टाहेड्रली वाली बात खत्म, काटो रे। MnO Mn bridge, yes. जब ये बोल दिया तो Mn Mn का बॉन्ड तो हो ही नहीं सकता, तो आंसर क्या हो जाएगा यहां पे? ए और सी। क्या आंसर हो जाएगा? ए और सी। ऐसी चलाओ, गर्मी बहुत है। चलिए चलिए अगला सवाल खींच देते हैं फटाफट से, ये वाला देख लेते हैं, यही देख लें। Which of, uh, which one amongst the following are, which one amongst the following are good oxidizing agent? देखो सीरियम प्लस फोर तो ऑक्सीडाइजिंग, ये याद आ गए, चार वाले तीन में जाते हैं, याद आ गए? मैंने कहा चार वाले तीन में जाते हैं तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गए नहीं हो गए? आंसर बोलो, सीडी चलाओ, सीडी चलाओ, सीडी चलाओ, सीडी चलाओ जी, चला दो, सीडी चलाओ, सीडी चलाओ, पिक्चर देखो, आ जाओ, चले आगे। मूड स्विंग्स हुए सर के, बेटा इतनी रात को और क्या स्विंग होएँगे, मूड ही स्विंग होएँगे और क्या। KMnO4 oxidizes I minus in acidic and neutrally. Acidic में तो ये I2 में बदल देता है और इसमें ये IO3 minus में बदल देता है, तो इसका मतलब है रेस्पेक्टिवली अच्छा है। बताओ, रेस्पेक्टिवली बात कर रहा है तो एसिडिक में I2 और IO3 minus. चलो भैया आगे बढ़ते हैं, आ गया मजा। अबे तुम्हारी नींद, तुमको नींद ना आए इसके लिए आपने कभी नोट किया है कि एक बजे के आसपास मुझे दौरे पड़ते हैं? जब भी मैंने ये लंबी क्लास ली है मैं बारह बजे के बाद ये हरकतें करना शुरू कर देता हूं। इससे दो काम होते हैं, मुझे भी नींद नहीं आती और तुमको भी मजा आता है, तो ऐसे ही करता रहता हूं मैं, उससे पहले नहीं करता हूं, उससे पहले नहीं करता हूं, और करता हूं तो पढ़ाई में ही करूंगा, अलग से बैठ के डायलॉग नहीं बताऊंगा। क्या कह रहा है? Which of the following elements have the half filled f orbital? अरे गैडोलिनियम होता है अपना प्यारा, सबका प्यारा गैडोलिनियम और यूरोपियम, ये दोनों हाफ फिल्ड होते हैं। एक होता है फोर एफ सेवन, एक होता है फोर एफ सेवन और फाइव डी, है ना, फोर एफ सेवन और क्या हो जाएगा फोर एफ सेवन और फाइव डी वन, है ना, और सिक्स एस टू, ये तो होता है अपना प्यारा गैडोलिनियम। और यूरोपियम होता है four F seven, five D zero और सिक्स एस टू, ये होता है अपना यूरोपियम। तो फिर बस देर किस बात की, लगा दीजिए बीडी। क्या लगाएंगे? बीडी। और ये लो पी लीजिए बीडी, लगा दीजिए। चलिए।